जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी का teachers adda पर। मेरा नाम है नीरज यादव और हम लोग आज बहुत सारी बातें करने वाले हैं, पता नहीं किस किस चीज़ों के बारे में। तो स्वागत है आपका मेरी इस मैराथन की क्लास में। बेसब्री से आपको इंतज़ार था कि सर मैराथन लाओ, मैराथन लाओ, so here we go. Okay, good evening, good evening, हर हर महादेव, जय श्री राम। उम्मीद है कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे, ठीक है। बस स्टार्टिंग के पंद्रह मिनट आप मुझे संभाल लीजिए, उसके बाद दो घंटे बाद मैं आपको हिलने नहीं दूंगा दो घंटे तक यहाँ से। ओके ओके कूल, आ जाइए फटाफट से। मैं फिर एक ले, अगले एक मिनट में शुरू कर रहा हूँ। ओके गुड, चलिए शाबाश। Good evening, good evening. Kumar Gaurav भाई आ चुके हैं, निधि, पुरुषोत्तम, रीना, होमा, मिस मधु, अथर तनवीर, रिंकू, मनीषा, घनीगम्मा, निधि राठी साहब, good evening dear. Okay, Akanksha, Akanksha, Setu, Mintu, Amit Rana, चलो बहुत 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 स्वागत है आपका मेरी क्लास में। स्टार्ट करते हैं फिर, थोड़ा समाज जैसे जैसे बनता चलेगा, जैसे जैसे वार्म अप करेंगे और फिर दुनिया के हर टॉपिक पे बात करेंगे। साइकोलॉजी में सब चीज़ें आ जाती हैं। ओके, और bpsc की जो लोग तैयारी कर रहे हैं bihar stet के लिए, आपके लिए सिर्फ एक बात कहना चाहूँगा मैं कि ख़राब बात यह है कि समय कम है। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। ख़राब बात यह है कि समय कम है, अच्छी बात यह है कि समय है। ओके लेट्स स्टार्ट, स्टार्ट करता हूँ मैं, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा इजी रखे हैं ताकि पाँच दस पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा आप लोग वार्म अप से रहे और उसके बाद फिर मैं थोड़ा सा आपको ऊपर की यात्रा कराऊंगा। ओके स्टार्ट कर रहा हूँ मैं। पहला क्वेश्चन मैं आपके लिए पढ़ूंगा, क्वेश्चन मैं हिंदी में पढ़ूंगा, कुछ क्वेश्चन अभी मैं हिंदी से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। सभी को प्रणाम, प्रणाम, नमस्कार, मैं नमस्कार कर रहा हूँ, ठीक है। आपने लिखा है जूही पांडे, संजीव, ओके प्रणाम। बच्चों के सामाजिक विकास के को प्रभावित करने वाले कारक कौन से होते हैं? इकोनॉमिक फैक्टर, आर्थिक तत्व, सामाजिक पर्यावरणीय तत्व, भौतिक तत्व या वंशानुगत तत्व। अब फैक्टर किसको, देखो मैंने आपको विकास के टॉपिक में ये पढ़ाया था कि जो आपस में डोमेन्स ऑफ डेवलपमेंट होते हैं, विकास के जो आयाम होते हैं वो अपने आपस में मतलब अंतःक्रिया से जुड़े हुए होते हैं। अगर कोई भी विकास का आयाम प्रभावित हो रहा है तो श्योर शॉट है कि वो किसी न किसी और को भी वो अफेक्ट कर रहा होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए कोई किसी इंसान का शारीरिक विकास अच्छे से नहीं हो पाया है, तो सर ये बताओ कि वो संवेगात्मक रूप को कैसे प्रभावित करेगा। मान लीजिए कोई हाइट में छोटा रह गया, या मान लीजिए हाइट में कोई बहुत बड़ा हो गया, छोटा ही हर बार क्यों लेना एग्जांपल में, मान लीजिए हाइट में कोई आठ नौ फुट का हो गया है, अच्छा नहीं लगेगा ना। लोग बाग कहीं भी जाएगा तो थोड़ा कोई कुछ बोलेगा, कोई लंबू बोलेगा, कोई कुछ बोलेगा, तो उसका इमोशनल डेवलपमेंट थोड़ा थोड़ा डगमगाएगा कहीं ना कहीं पे। आएगा प्रियंका कुमारी जी, थोड़ा सब्र रखिए, ओके आएगा। फिर आगे अभी अगर bpsc लेवल का आ जाएगा ना आपको, अभी अगर क्वेश्चन वो मैं आ जाऊंगा फिर आप लोग परेशान हो जाएंगे, अरे सर ये तो बिल्कुल समझ ही नहीं आ रहा है। थोड़ा सब्र रखिए, है ना। स्टार्टिंग के आधा घंटा प्लीज़ मेरा मूड मत खराब कीजिए, ओके। तो थोड़ा सा प्लीज़, एस्टेट पास हो जाएगा, बिल्कुल पास हो जाएगा, एस्टेट पास हो जाएगा। आप लोग बहुत जल्दी में है, है ना। एस्टेट क्यों नहीं पास होगा, बिल्कुल पास होगा, ऐसा क्यों सोच रहे हो आप। चलो मुझे फटाफट से आप आंसर बताओ। पहले क्वेश्चन का आप लोगों ने आंसर बता दिया है, क्योंकि मैं तब एक्सप्लेनेशन दे रहा था, मैंने देख लिया आप लोगों ने आंसर बता दिया। तो क्या है, वेरी गुड आंसर इज, बात हो रही है सोशल डेवलपमेंट की, तो क्या अफेक्ट करेगा, सोशल एनवायरनमेंट। बी ऑप्शन सही है। हर क्वेश्चन का आंसर मैं लिखता चलूंगा, ओके। अगला सवाल, पहले आप इन्हीं लेवल को तो कर लो, क्योंकि अगर मैं थोड़ा सा हाई लेवल करता हूँ फिर आपकी चीज़ें ऊपर से जाने लगती है। तो क्वेश्चन पढ़ो, अभी बहुत कुछ है, बहुत कुछ है। सर आपको एक्टर होना चाहिए था, आपने बोल दिया, इतना ही काफ़ी है। <laughs> Which of the following is a primary law of physical development, बताइए। लॉ ऑफ डिफरेंस, हिंदी में पढ़ता हूँ, इनमें से कौन सा शारीरिक विकास का प्राथमिक नियम है? मानसिक विकास से अंतर का नियम, अनियमित विकास का नियम, तीव्र वृद्धि का नियम, या कल्पना और भावनात्मक विकास से संबंध का नियम। मैं पहले इसी में ही देख लूं, उसके बाद फिर देखते हैं कैसे करते हैं। स्वीट हार्ट सर जी, ओके। आप बस आ, आ, अब आप डीएसएसबी एनटीटी की क्लास वाईटी पर नहीं ले रहे हैं क्या? नहीं ले रहा हूँ, कल से स्टार्ट है ना, कल क्या संडे, कल भी है परसों भी है। सैटरडे संडे को मतलब थोड़ा सा रहता है ऊपर नीचे, बाकी मंडे टू फ्राइडे होती ही होती है। बताइए, थोड़ा थोड़ा स्पीड अप करेंगे क्योंकि जल्दी जल्दी बहुत सारी चीज़ें करनी है आपको। तीव्र वृद्धि का नियम, अब इसको कनेक्ट करो बात को। पढ़ने का मतलब क्या होता है सर, हम इस किताब को चार बार पढ़ लिए, सर हम इस किताब को छह बार पढ़ लिए, समझ में नहीं आया आपको कख भी।
पढ़ने का मतलब ये नहीं होता जस्ट आपने पढ़ लिया, उसको रीड कर लिया। चीज़ों को जब तक आप कनेक्ट करना नहीं सीखोगे आप कैसे समझ पाओगे इस क्वेश्चन को कैसे कनेक्ट करना है। अभी मैंने ये बोला लॉ ऑफ रैपिड ग्रोथ यहाँ पर प्राइमरी लॉ है फिजिकल डेवलपमेंट का, तो आपके दिमाग में तुरंत से ये बात स्ट्राइक करनी चाहिए कि सर शैशव अवस्था में रैप मतलब फिजिकल ग्रोथ कितनी तेज होती है। बच्चा सुई के दाने जितना होता है, बच्चा मतलब गेहूं के दाने जितना होता है जब वो मतलब उसका जब उसकी जाइगोट बन रहा होता है, और सोचो वो दो साल में कितना बड़ा हो जाता है। हाई मतलब बहुत तेजी से फिजिकल ग्रोथ उसकी होती है, इसलिए ये इसका सी आंसर है। थोड़ा सा चीज़ों को समझने की कोशिश किया करो। और क्वेश्चन हर हर टॉपिक से, न्यूरॉन से भी है, बायोलॉजी बायोलॉजी से भी है, हर चीज़ से क्वेश्चन है। हर हर महादेव, जय श्री राम। आ जाओ, कमेंट पर थोड़ा कम ध्यान दूँ मैं क्योंकि डिस्टर्ब करते हो आप लोग। सिर्फ जब मैं चाहूँगा तभी देखूंगा, अदरवाइज मुझे कोई मतलब खास है नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? अब जो नहीं वाला टॉपिक है ना, सबसे पहले उस पर, हालांकि आप लोग तो सीबीटी देंगे एग्जाम, तो जब होता है ना तो उस पर मतलब मैं तो पेन ही रख लेता था, अच्छा ये नहीं लिखा है, मैं हटाता ही नहीं था जब तक मैं क्वेश्चन के आंसर तक ना पहुंच जाऊं। ठीक है, what is that? Theory of condition reflexes, वातानुकूलित प्रतिवर्त का सिद्धांत, निरंतर विकास का सिद्धांत, अंतः संबंध का सिद्धांत या फिर समान पैटर्न का सिद्धांत। कम ऑन फास्ट, थोड़ा स्पीड से कीजिए। Question number three, very good, शाबाश, बहुत बढ़िया, ए ऑप्शन इसका सही है। अगला सवाल, कुछ कुछ सवाल मैं थोड़ा स्पीड से कराऊंगा, जहां मुझे लगेगा रुकना चाहिए मैं रुकूंगा। विकास के परिणाम स्वरूप नई विशेषताएं और नई योग्यताएं उत्पन्न होती है, यह कथन किसके द्वारा सम्मित है, ए, मतलब रिलेटेड है? सिंपल सा क्वेश्चन है, स्टेटमेंट वाला है, तो बताइए आप इसको कैसे करेंगे। जब भी ऐसी कोई क्वेश्चन आती है जो डेवलपमेंट वाली स्टेटमेंट है तो उसको लॉक कर दिया करो, किसके साथ? हार लॉक के साथ। किसके साथ लॉक करेंगे आप? हार लॉक के साथ। तो इसका ऑप्शन होगा बी। ओके, अगला सवाल, इंस्टिंक्ट यानी basic instinct are the classified of 14 types. कम से कम मैंने इस बात को आपको 25 से 30 बार रिवाइज कराया होगा कि मूल प्रवृत्तियां किसके द्वारा दी गई हैं और कितनी दी गई हैं। कितनी क्वेश्चन में बता रहा है, कितनी है 14, और किसने दी है ये आप मुझे बताएंगे। फटाफट से आंसर दीजिए। आज मिनिमम बेयर मिनिमम क्वेश्चन अगर आपने साथ दिया, मैं पहले से कमिटमेंट नहीं करता हूं क्योंकि शायद वो मैं मतलब थोड़ा सा वैसा हो जाता है, पर अगर आप लोग साथ रहे ना तो मजा आएगा, मतलब देर तक पढ़ेंगे हम लोग। ओके, बाकी आपके कमेंट के ऊपर निर्भर करता है कि आप लोग कैसा व्यवहार करते हैं मेरे साथ।
हाँ, विलियम मैकडूगल, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी बात है। अगला सवाल, ध्यान किसी अन्य वस्तु की बजाय एक वस्तु पर, मैं थोड़ा स्क्रीन के सामने नहीं हूँ क्योंकि डिस्टर्बेंस होता है आपको तो क्वेश्चन ढक जाता है, इसलिए मैं थोड़ा साइड में होके हूँ। जब एक्सप्लेनेशन दूंगा तो मैं आपसे बात करूंगा, ठीक है। पढ़ने वाले लोग पढ़ते रहे और जिनको नहीं पढ़ना है वो लोग आज भी पढ़ रहे हैं, पाँच साल बाद भी पढ़ेंगे, दस साल बाद भी पढ़ेंगे और पढ़ते ही रहेंगे हमेशा। पढ़ने में दिक्कत नहीं है, पर एक शॉर्ट टर्म गोल अचीव होना चाहिए ना उससे आपका। पढ़ते जा रहे हो, पढ़ने को तो बहुत कुछ है, विद्वान बन जाओगे आप, बट हाथ में क्या आएगा, समझ रहे हो आप? तो डिस्टर्ब मत करो क्लास को, जो लोग कर रहे हैं उनको बोल रहा हूं मैं। ध्यान किसी अन्य वस्तु की बजाय एक वस्तु पर चेतना की एकाग्रता है, व्हाट इज दैट? ये बयान किसने दिया है? डमवेली, रोज, मून या मैकडूगल? कुछ तरह के मुझे लगता है कि दस से बारह आपके स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आते हैं, तो मैंने उनको रखा है। What is that? A option सही है यहां पर आपका। कुछ चीजें आप याद कर लो, हाँ बिल्कुल याद कर लो। सरकार, मैं तो साइकोलॉजी में याद करने को बोल रहा हूं। जब मैंने मैथमेटिक्स का पेपर दिया था तो मैं मैथ्स के क्वेश्चन भी याद करता था, मैं आंसर भी याद करता था। सर क्या बोल रहे हो, मैथ्स के सवाल याद करते थे आप? रैंक लानी है तो मेरे दोस्त सब करना पड़ेगा। दिल्ली पुलिस का फिजिकल हुआ था तो खैर छोड़ो ये बातें, कोई बात नहीं। आज which is not included in the primary law of learning. Okay, not बात कर रहा है किसमें? प्राइमरी लॉ ऑफ लर्निंग में। लर्निंग की अधिगम की जब भी बात आ जाए करे। अच्छा एक बात और मैं आपको बताऊं, किसी भी एग्जाम की आप जिसकी तैयारी कर रहे हो ना, उसका सिलेबस आपको, अब मैं ये नहीं बोलूंगा सामने होना चाहिए, आपको याद हो जाना चाहिए सिलेबस का एक एक वर्ड। ऐसा मैंने क्यों बोला ये बात, क्योंकि जैसे लर्निंग का चैप्टर है, मान लीजिए हमने बारह क्लासेस में उसको कवर किया और वहां से क्वेश्चन आए सिर्फ दो, तीन या चार, और कोई छोटा सा टॉपिक दे रखा है, मान लीजिए आपको दे रखा है सिलेबस में, आ, बहुत सारे लोग छोड़ के जाएंगे यूनिट फिफ्टीन, यूनिट फिफ्टीन इसको मैं दो तीन क्लासों में कवर करूंगा, टी टेस्ट और ये प्रोजेक्टिव टेस्ट और काई स्क्वायर, ये मैं आपको न्यूमेरिकल कराऊंगा। हो सकता है वहीं से चार पांच क्वेश्चन, छः सात क्वेश्चन बन जाए। सो आप कुछ भी छोड़ के मत जाना। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर क्या दे रहे हैं? Very good, law of multiple responses, readiness है, एक्सरसाइज है, इफेक्ट है, इनको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, अगर है तो मैं एक एक मिनट में कर रहा हूं। रेडीनेस मतलब आप बच्चे को मेंटली रेडी करते हो, उसका मस्तिष्क का वो लेवल आ चुका है कि आप जो आप संप्रत्य दे रहे हो वो उसके ऊपर से नहीं जा रहा है। ओके, अच्छा मैं भी इस बात का ध्यान रख रहा हूं कि मैं धीरे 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 क्वेश्चंस का लेवल बढ़ाऊंगा। अगर स्टार्टिंग में ही मैं हंड्रेड क्वेश्चन पर चला जाऊंगा दिक्कत हो जाएगी। तो इसका मतलब I am not following the law of readiness given by the Edward Lee Thorndike. समझ रहे हैं आप मेरी बात? ओके, एक्सरसाइज आपको अभ्यास करना पड़ेगा, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, you have to do it. मेरा मानना है कि कोई काम कितना भी मुश्किल हो, कितना भी मुश्किल हो, स्टार्टिंग में फॉर एग्जांपल मेरे दिमाग में जो भी आ रहा है, मान लीजिए आप रनिंग नहीं कर पाते, आप 500 मीटर चलते हैं, आपको थकान होने लगती है, आपका हाँफने लगते हो। Start with that 100 metre, 4 दिन चलिए आराम से, आपको दौड़ने के बारे में सोचो ही मत, फिर थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का इंक्रीज करो, शन्नो शन्नो धीरे धीरे, 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, 10 किलोमीटर। आप ये पाएंगे कि अगर आप कंसिस्टेंसी हैं, if you are doing regular exercise, you will be far better version, version of yours. आपको किसी और से कंपीट करने की जरूरत है ही नहीं। अच्छा, सी ऑप्शन है इसका। ओके, अगला सवाल, विच टेस्ट, हाँ जी क्वेश्चन आ चुका है अब। Okay, which test is propounded by doctor S Jalota. मुझे यहां पर नाम आ रहा है अनूप जलोटा के याद आ रही है। ओके, कोई बात नहीं। For the children from 12 to 16, non verbal test, intelligence test, general mental, army alpha, army beta, picture drawing, what is that? Come on, question number 8 answer दीजिए। Question number 8, what is that? क्या बोलेंगे इसको हम? थोड़ा स्लो पढ़ाऊंगा मैं, ओके, क्योंकि ताकि मैं देर तक पढ़ा पाऊँ, ज़्यादा हू हा करने का मेरा मन नहीं है। हाँ, अगर आप लोग थोड़ा सा लो फील करेंगे तो मैं आपको गाना गा के सुनाऊंगा, आपको कुछ भजन सुनाऊंगा, मतलब कुछ भी बात करूंगा जिससे आपको अच्छा लगे। What is that? 88 का आंसर क्या दे रहे हैं आप? Very good, general mental ability test, B option सही है यहाँ पे। अगला सवाल, who propounded the two factor theory of intelligence. अब इस क्वेश्चन का आप मुझे आंसर बताएंगे, उसके बाद एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा में। जब भी मेरा मन करेगा मैं एक क्वेश्चन के साथ आपसे 2 3 4 5 6 क्वेश्चन तक पूछ सकता हूं। पहले आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, फिर मैं सर थोड़ा फैक्ट प्लीज। ये फैक्ट के ही तो क्वेश्चन है मेरे दोस्त, फैक्ट के ही तो क्वेश्चन है हर्षित यादव, क्योंकि आते हैं तो मैं सोच रहा हूँ कि हर 15-20 क्वेश्चन के बाद आपको कुछ कुछ फैक्ट मैं देता रहूँ ताकि आप उसको पढ़ सकें। What is that? Two factor theory किसने दी है? बहुत बढ़िया, शाबाश, Charles Spearman. My question is that कि थ्री फैक्टर थ्योरी किसने दी है जनाब? थ्री फैक्टर थ्योरी किसने दी है? क्वेश्चन ये है आपका, तीन तत्व सिद्धांत किसने दिया है? कम ऑन फास्ट। अब हाँ, अब फील आ रही है मेरे को, yes now I am getting the feel, अब अच्छा लग रहा है मेरे को, फटाफट से करो। मेरा तवा ना थोड़ा सा मोटा है तो बहुत देर में गर्म होता है और देर में ही ठंडा होगा अभी। Come on fast, what is that? किसने दिया है आंसर? ओके बी है, ठीक है, मान लिया। मैं पूछ रहा हूं कि two factor theory given by Charles Spearman, G factor, S factor. Three factor theory किसने दी है? Spearman, 904, very good. Three factor theory लिखो और उसके आगे उसका नाम लिखो उस इंसान का, तब मुझे पता चलेगा आप कितना पढ़ रहे हो।
पूछते रहो, गुड मॉर्निंग गुड नाइट करते रहो, मुझे कोई मतलब नहीं है, मैं सिर्फ वही देखूंगा जो मेरे को देखना है। रेंजुली ने <laughs> ट्राइंग सो हार्ड। हाँ, दो फैक्टर थ्योरी हो, चार फैक्टर थ्योरी हो, तीन फैक्टर थ्योरी हो, किसने दी है? स्पीयरमैन ने दी है। आप कंफ्यूज कहाँ पे कर रहे हैं मैं बताता हूँ, सुनिए मेरी बात। एक है ट्रायआर्किक थ्योरी, मैंने थ्री फैक्टर बोला था, मैंने त्रितंत्रीय नहीं बोला था। Triarchic factor, factor theory given by Robert Sternberg. Okay, इसी से मिलता जुलता नाम है three dimensional theory. Three dimensional theory किसने दी है फटाफट बताओ। बात यह है, बात यह है कि जब मैं क्वेश्चन करा रहा हूं तो मैं क्वेश्चन नहीं करा रहा हूं, मेरा काम है सिर्फ आपको एक स्टिमुलस देना। आप सोचो कि सर की क्लास में आ जाएंगे पेपर पास हो जाएगा, कभी नहीं होगा मेरे दोस्त, कभी नहीं होगा। लिख के ले लो मेरे से ये बात, चाहे वर्ल्ड के बेस्ट नोट्स ले लो, बेस्ट टीचर ले लो, बेस्ट बुक ले लो, जब, जब तक आप खुद से नहीं अंदर से वो आएगी ना, नहीं होगा मेरे दोस्त। और अगर आपने एक कमेंट दस बार से ज़्यादा किया, I block you my dear friend, और मैं श्योर हूं इस बात के लिए, कभी भी आप आ, नहीं आ पाओगे teachers adda पे। If you love me love me, if you don't love me that's your loss. Okay, come on. Three dimensional theory given by Guilford, very good, समझ गए, बात क्लियर है, आगे बढ़ना चाह रहा हूं मैं। Mirror drawing is a test, इसको थोड़ा छोड़ दो, हल्का सा दिक्कत करेगा ये क्वेश्चन। चलो बताओ, थोड़ा लेवल है इस क्वेश्चन का, बताइए। Mirror drawing test is used to measure rate of learning, transfer of learning, creativity, interest. Shiv Kumar bar bar comment को कॉपी पेस्ट मत कीजिए please. Very good, come on fast. क्या है जी, मापने के लिए मिरर ड्राइंग टेस्ट का उपयोग किया जाता है किसके लिए? सीखने की दर के लिए, रेट ऑफ लर्निंग, दर समझते हो आप, स्पीड, पेस, सीखने का स्थानांतरण, रचनात्मक और ब्याज। अब इसके साथ एक क्वेश्चन और आएगा आपके लिए, क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर आप लोग दे रहे हैं बी, ए, ए, बी, ठीक है, बहुत बढ़िया। पहले पांच क्वेश्चन सही आ जाएंगे, उसके बाद मैं अगले क्वेश्चन पे मूव कर जाऊंगा। बाकियों लेट लतीफ से मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे स्लो इंसान पसंद नहीं है। जिन्होंने भी ए और बी आंसर दिया है वो लोग दोनों ठीक है। मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि how many transfer of learning are there. Sir Hindi में बोलिए ना, अधिगम के स्थानांतरण के कितने प्रकार होते हैं, सिर्फ ये बता दीजिए, मैं उनके नाम बताता हूं आपको। कम ऑन फास्ट, कितने प्रकार होते हैं अधिगम के स्थानांतरण के? ये रिफ्रेश बार बार करना पड़ेगा क्या मुझे ऐसे, तब तो फिर यही काम रह जाएगा मेरा। ओके जी, क्या है अधिगम के? हाँ वेरी गुड, तीन प्रकार होते हैं। पहला है सकारात्मक स्थानांतरण, मतलब पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग। आपने कुछ पहले सीखा हुआ है, अब वो आपका नई सिचुएशन में काम आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल, आपने साइकिल चलाना सीखा है, आप में बैलेंसिंग पावर है, आप बाइक भी चला सकते हैं, आप स्कूटी भी चला सकते हैं, आप सब कुछ चला सकते हैं, आप इंसान भी चला सकते हैं, उसको भी बैलेंस करना होता है। ओके ठीक है। नेगेटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग, आपने पहले कोई ज्ञान सीखा है और वो अब आने में दिक्कत कर रहा है। जैसे मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि आप इंग्लिश की टाइपिंग सीखते हो तो हिंदी वाली टाइपिंग सीखने में आपको दिक्कत आती है। आप राइट हैंड ड्राइव करते हैं तो आपको फॉरेन में लेफ्ट हैंड ड्राइव करने में थोड़ी दिक्कत आएगी। Negative transfer of learning. Zero transfer of learning, कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। अगला सवाल, question number 11, recording to recording according to McDougall every instinct is associated with what? According, इसको अकॉर्डिंग पढ़ना, अकॉर्डिंग है ये। अकॉर्डिंग टू मैकडूगल कि, कि हर वृत्ति जुड़ी हुई है अनुभूति, भावना, सनसनी या सोचना। सनसनी, ध्यान से देखिए, पहले आता था ना ये ऐसा सनसनी वाला कुछ। <laughs> खैर, question number 11 please, what is that? According to McDougall, every instinct is associated with cognition, emotion, sensation या थिंकिंग. 11 का answer, okay, cognition, emotion, sensation, ठीक है ठीक है ठीक है, A A A B B C. इसका सबसे अच्छा आंसर होता ना, इसका सबसे अच्छा आंसर होता, आ, वैसे मैं सी के साथ जाना चाहूंगा, बस इसका सबसे अच्छा आंसर होता परसेप्शन, परसेप्शन, प्रत्यक्षीकरण, कोई बात नहीं। Giving the meaning to the sensation, पिछले अनुभव, पिछले अनुभव के आधार पर संवेदना को अर्थ देना क्या कहलाएगा? क्वेश्चन नंबर 12, पिछले अनुभव के अच्छा समझो जरा मेरी बात सुनो, देखो सेंसेशन परसेप्शन समझते एक बार क्या होता है। संवेदनी, संवेदीकरण, संवेद, प्रत्यक्षीकरण और क्या होता है संवेदनी, संवेदीकरण। जैसे आपको सर्दी लगती है, आपको गर्मी लगती है, आपको कुछ भी फील हो रहा है, सेंसेशन, आपको सेंसेस हो रही है, वो ठंडा गर्म आपको फील होता है। उसके बाद जो आप एक्शन लेते हो, अगर ठंड लग रही है तो आप गर्म कपड़े, गर्म गर्म कपड़े लेते हैं, अगर आपको आ, गर्मी लग रही है तो आप कपड़े उतार के फेंक देते हैं, तो वो है आपका when you took the action, that is perception. Okay ठीक है, अगला सवाल, what is that, question number 12।
Very good, perception है इसका आंसर। अगला, 5 year old Mohan has mental age of 8, what is his IQ? सबसे पहले मुझे आप आईक्यू का फॉर्मूला बताएंगे। That is what? Mental age upon chronological age, मानसिक आयु अपॉन में हैप्पी बर्थडे वाली आयु multiply by 100। Come on, I need an answer fast. धारणा थोड़ा जल्दी करेंगे, थोड़ा स्पीड से करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। Speed up man, please fast. न न न न, पैसा पैसा। जी आंसर नहीं आया अभी तक मेरे पास, एक का भी आंसर नहीं आया। इसका मतलब गणित में डब्बा गोल है भैया, कतई गोल है बिल्कुल। 5 साल का एक बच्चा है, 5 वर्षीय मोहन की मानसिक आयु 8 है, तो मानसिक आयु की जगह मानसिक आयु डाल दो, वैसे कितनी है 8, तो कितना हो गया? इतना समय लगता है कि आपको? कम ऑन यार, हद ही हो गई है। उहुं, मजा नहीं आया, बिल्कुल मजा ही नहीं आया मेरे को। अब मुझे ये बताओ, क्वेश्चन तो मुझे अब पूछना था आपसे, आप पहले ही ढेर हो गए। हाँ ठीक है, very good very good, okay cool cool. अब ये बताओ ये बच्चे की कैटेगरी क्या है, इसको क्या बोलेंगे इस बच्चे को हम? पहला सवाल। दूसरा सवाल, क्या इस बच्चे में कोई विकार हो सकता है? क्या ये बच्चा किसी विकार से पीड़ित हो सकता है? मैं पोर-, मैं प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूं, संभावना की बात कर रहा हूं, यस और नो। इससे मुझे एक और बात याद आ रही है, बेल कर वो बाद में बताऊंगा, पहले आप मुझे यही बता दीजिए जो मैंने पूछा है। इस बच्चे को क्या बोलेंगे? जीनियस बच्चा ये, प-, मतलब प्रतिभाशाली बच्चा ये, और इसमें विकार हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, ओके बिल्कुल हो सकता है। अगली बात, which IQ range is called trainable IQ, मतलब जिनको आप ट्रेन कर सकते हो, जो अपना ब्रेड एंड बटर कमा सकते हैं, जो थोड़ा बहुत नॉर्मल नॉर्मल काम कर सकते हैं। बाहर फॉरेन कंट्री में मैंने पढ़ा था कि जिन लोगों का आईक्यू बिलो एवरेज होता है, ज़्यादा ही बिलो एवरेज होता है, उनको भी आप समाज में इंक्लूजन में लाते हैं, छोटे-छोटे काम कराते हैं उनसे। जैसे मान लीजिए, अ, किसी बड़े से होटल में वेटर का काम दे दिया, टिकट का काम दे दिया, कुछ मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा मेंटल यूज़ नहीं हो रहा है, तो उनको भी थोड़ा सा ऐसा लगना चाहिए कि हम भी इस समाज का हिस्सा है। ऐसा नहीं कि उनको एक अलग तरह अलग थलग डाल रखा है आपने। 14 का आंसर, 14 का आंसर बी गलत है। Which IQ range is called trainable IQ of mental retarded? 14 B, okay, A, C, B. हम्म, हम्म। देख तो लूं मैं जरा कितना कंफ्यूजन है आप में। <laughs> अरे 70 से 80 वाला तो बहुत ठीक है, इसको ट्रेन करोगे आप, ये तो फिर भी सही है, जस्ट बिलो एवरेज ही तो है इंसान ये।
एक का भी हाँ तीन चार पांच लोगों का ठीक है, आई डी ऑप्शन सही है इसका। अगला, Rorschach ink blot test is used to measure. Hermann Rorschach का जो टेस्ट है स्याही धब्बा परीक्षण, उसके बारे में ये सवाल है। पहला मेरा क्वेश्चन ये कौन से टाइप का परीक्षण है, सवाल सुन लो पहले, कौन से टाइप का परीक्षण है, ओके। उसके बाद आप इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Which of the following personality, intelligence, interest या एप्टीट्यूड। हालांकि ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, जो मैंने आपसे पूछा है वो बताइए। नाम तो मैंने पहले ही बता दिया, हरमन रोशा। ये पर्सनैलिटी का टॉपिक है, ठीक है। मैं टॉपिक भी बताऊंगा आपको और कहाँ से क्वेश्चन है ये भी बताऊंगा, समझ रहे हो? हाँ, और फिर मैं उसको आंसर भी बताऊंगा और एक्सप्लेन भी करूंगा। पर्सनैलिटी से है। अब मुझे बताइए ये कौन सी विधि से है, प्रक्षेपण विधि से है या अप्रक्षेपण विधि से है? पर्सनल प्रोजेक्टिव मेथड से है, नॉन प्रोजेक्टिव मेथड से है, पर्सनैलिटी इन्वेंट्री से है? मेरा क्वेश्चन ये है आपसे। कम ऑन फास्ट। थक गए क्या? बहुत स्लो है आपका स्टेमिना यार, मतलब इतने थक गए क्या अभी से? हम्म फिफ्टीन। पर्सनैलिटी टेस्ट है और ये प्रोजेक्टिव टेस्ट है भाई। प्रोजेक्टिव कितनी बार बताया, प्रोजेक्टिव टेस्ट है, प्रक्षेपण विधि है। प्रोजेक्ट का मतलब क्या होता है? प्रोजेक्ट का मतलब होता है प्रोजेक्शन, टू थ्रो, पर्सनैलिटी को थ्रो करना। प्रोजेक्टर क्या करता है? पिक्चर को सामने लेके आता है ताकि आप देख सकें। वेरी गुड, शाबाश। अगला सवाल, which of the following is not the cause of forgetting. इनमें से कौन सा भूलने का कारण नहीं है, बताइए। हर सवाल के लिए मैं आपको सिर्फ दस सेकंड देना चाहूंगा, नॉट मोर देन दैट। इससे ज्यादा मैं आपको अलाउ नहीं कर सकता, आई एम सॉरी। क्या होगा जी, इनमें से कौन सा भूलने का कारण नहीं है? कम सीखना, याद रखने की इच्छा, मानसिक द्वंद्व या फिर याद रखने की दोषपूर्ण विधियां, बताइए। मुझे नंबर से कोई खास खास फर्क नहीं पड़ता। क्यों नहीं फर्क पड़ता? क्योंकि एग्जाम को पास करने वाले लोग हमेशा इतने से होते हैं और हू हल्ला करने वाले लोग हमेशा इतने होते हैं। तो यहाँ पर अगर दस बीस लोग भी होंगे ना, मैं उनको ही पढ़ा दूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं नंबर से। जिसको पढ़ना है वो पढ़ेगा, क्योंकि आधे से ज़्यादा लोग तो यहाँ मस्ती करने आते हैं। करो बिंदास, मैं आपके साथ हूँ। <laughs> ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, वेरी गुड, शाबाश। डिजायर टू रिमेंबर, अगर आप में डिजायर है रिमेंबर करने की, अगर आप याद, अगर मैं आपको बोलूं आप मुझे याद रखो, <laughs> कुछ और एग्जांपल लेते हैं। अगर मैं बोलूं कि आप किसी चीज को याद रखना चाहते हैं तो वो आपको याद रहेगी, आप वो फिर आप कैसे भूलेंगे उसको, है ना। याद रखने की इच्छा, वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, वह विज्ञान जो संख्यात्मक डेटा को एकत्र करने, वर्गीकृत करने, प्रस्तुत करने, तुलना करने और व्याख्या करने की विधियों से संबंधित है, क्या कहलाता है? The science which deals with the methods of collecting, classifying, presenting and comparing and interpreting numerical data is called what? एक गुड़िया बोल रही है सर आपको एक्टर होना चाहिए था। यार पता है क्या, गाइडेंस एंड काउंसलिंग की बड़ी कमी रही है मेरे जीवन में। किसी ने मुझे बताया ही नहीं उस समय पे कि नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा भी होता है, आपको वहाँ जाके ट्राई करना चाहिए। खैर क्या फ़र्क पड़ता है, फैन फॉलोइंग अभी भी ठीक ठाक है हमारी, बहुत लोग पसंद करते हैं। वहाँ जाते तब भी अब कम से कम अच्छा काम कर रहे हैं। मुझे लगता है मैं अच्छा काम कर रहा हूँ, मैं समाज को मतलब एक मानसिक लेवल को बढ़ाने का काम कर रहा हूँ, तो शिक्षक का एक अच्छा रोल होता है, है ना। सुपर थर्टी मूवी तो बनी है, देखी नहीं आपने? <laughs> वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। ये क्या है? स्टैटिक्स होता है, इसको क्या बोलते हैं? सांख्यिकी। जो मैंने आपको बताया था, मैंने आपको पढ़ाया भी है थोड़ा बहुत सांख्यिकी, हालांकि उसमें कुछ चीज़ें और रह गई हैं बताने के लिए, मैं आपको बताऊंगा। आप कथावाचक बनिए। वाह कुमार गौरव, ये तो आपने तगड़ी ही बात कह दी है। बोलिए निताई गौर हरि बोल। <laughs> ओम नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव शंभू। बहुत बढ़िया, आ जाओ अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 18। आपको थकने नहीं दूंगा मेरे दोस्त, जब तक आप मेरे साथ रहोगे आप खुश रहोगे, जिंदा रहोगे और पढ़ते रहोगे। <laughs> Who has given the concept of educational quotient for the backward children? किसने बात की है इस बारे में? किसके बारे में? शैक्षिक भागफल की अवधारणा के बारे में, कि पिछड़े बच्चों के बारे में बात की है। किसने की है? किसने की है? क्वेश्चन नंबर 18, थोड़ा स्पीड से कीजिए। Cyril Burt, very good, Cyril Burt, D option सही है आपका। जिस क्वेश्चन पे समय बिताना है मैं बिताऊंगा, जरूर बिताऊंगा। Who among the following, which among the following is different from the characteristic of good test? इनमें से कौन सा अच्छे परीक्षण की विशेषता से भिन्न है? अब मैं आपको बताता हूं अच्छे परीक्षण का क्या होता है। क्या बोलता हूं, अच्छे परीक्षण की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, विशेषता क्या होती है। सबसे पहली तो यह कि वो ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपको क्वेश्चन में एक सवाल आया, उसके चार ऑप्शन दे रखे हैं और ए भी है और बी भी है, तो या तो सबको नंबर, नंबर मिलेगा या फिर किसी को नहीं मिलेगा। तो ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए पेपर में, वैलिडिटी होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए। पता चले आप पेपर देने गए हो बी एस टेट का और वहां पर पेपर आ गया यूजीसी नेट का, दिक्कत हो जाएगी। ये भी होना चाहिए। रिलायबल होना चाहिए, जी बिल्कुल होना चाहिए। एप्टीट्यूड वाली बात यहां पर जच नहीं रही है। क्वेश्चन नंबर 19 का एप्टीट्यूड आंसर है, बहुत सारे लोगों ने सही दिया है, शाबाश।
निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत नहीं है? Unifactor, two factor, theory of regression या मल्टी फैक्टर थ्योरी? बताइए क्या आंसर होगा जनाब इसका। थोड़ा स्पीड से बढ़ाएंगे हैं, थोड़ा सा जल्दी करेंगे। और वीडियो अच्छी लग रही हो तो आप लाइक कर सकते हैं, अपने यार दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, सबको अच्छा लगेगा। आ, आ, मधु थोड़ा सा गलत हो गया, मोए मोए हो गया है। मधुमाला कुमारी गुड इवनिंग कर रहे हैं आप, चलिए गुड इवनिंग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर अभी तक नहीं आया है मेरे पास। आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया, वेरी गुड, सी ऑप्शन है, थ्योरी ऑफ रिग्रेशन। अब मुझे बताइए थ्योरी ऑफ रिग्रेशन दी किसने है, ये आप मुझे बताएंगे। अगला सवाल, which of the following is not a ductless gland? आ जाओ, कौन बोल रहा था कि सर वो वाले क्वेश्चन कराओ, आ जाओ। गुड़िया कहाँ गई, फटाफट आ जा, प्रकट हो जा जल्दी। इनमें से कौन सी एक नलिका रहित ग्रंथि है और इसको याद करने का तरीका बताओ आप। मैं आज आपको ऐसा तरीका बताऊंगा आप भूलोगे नहीं कभी। चलो एक आपको ऐसा निमोनिक बताऊंगा आप कभी भूलेंगे नहीं। बताइए। हरि गुण गा के जीवन बना ले पगला। अरे थक गए क्या? हैं, थको मत भाई, बस अभी कितना पंद्रह मिनट तो हुए क्लास चले, अभी से थक गए। शनिवार की रात है, वीकेंड का टाइम है, एंजॉय कीजिए ना क्लास में। एंजॉय करना आप उसी को बोलते हैं क्या, मतलब वो जो बाहर घूमना, रोड पे घूमना, पार्टी करना, मस्ती करना, ये भी तो मस्ती हो रही है। थोड़ा सा पढ़ाई भी कर लोगे सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी। क्या आंसर है ट्वेंटी वन? बहुत स्लो है, बहुत ही ज़्यादा स्लो है। याद रखने का तरीका देखो, पीटीएस याद रखो, पीटीएस याद रखो। पी माने पिट्यूटरी, टी माने थायराइड, ए माने एडिनल। क्या नहीं आया इसमें? सी नहीं आया, सी आपका आंसर है, याद रह जाएगा। पीटीए पेरेंट टीचर एसोसिएशन नहीं है। <laughs> Pituitary gland, thyroid and adrenaline. Okay very good, शाबाश मनीषा, बहुत बढ़िया। अगला सवाल ट्वेंटी टू, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक, इनका तो जब आप साइकोलॉजी पढ़ रहे हो इनकी बात ना हो ऐसा कैसे हो सकता है। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का दूसरा चरण कौन सा है? ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हो गया, मुझे इसके आगे वाली बात पूछनी है आपसे। पहले इसका आंसर दो, फिर मैं एक इसमें से क्वेश्चन पूछता हूँ। एक क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूंगा इसके बाद, पहले इसका आंसर दीजिए आप फटाफट से। थोड़ा स्पीड बढ़ा लो भाई। हम्म सर कर तो रहे हैं सर, स्पीड क्या रॉकेट बन जाए पूरा, पढ़ तो ले सवाल, ठीक है। <laughs> हाँ जी, twenty two, twenty two, very good very good very good, सबका ठीक है, सबका ठीक है। अब मुझे ये बताओ कि प्री ऑपरेशनल स्टेज में दो अवस्थाएं होती हैं, उनका नाम क्या है? ये है क्वेश्चन। सर आप चीटिंग कर लेते हो कभी कभी, क्वेश्चन कुछ देते हो किटकैट खिला के और आप करेला दे देते हो हमारे को, है।
देखो यार, मेरा काम है आपको थोड़ा सा रिलेवेंट पढ़ाना, हल्का सा थोड़ा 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 चीज़ों को मुश्किल करते रहना, है ना। आपको अच्छा लगे या ना लगे, पर टीचर होने के नाते मेरा यही कर्तव्य, यही मेरा धर्म है कि मैं आपको हल्का हल्का सा चीज़ों को उत्सुक और आपकी जिज्ञासा को बढ़ाता रहूँ। मुझे दो टाइप बताइए प्री ऑपरेशन के दो टाइप कौन से होते हैं, फटाफट मैं वेट कर रहा हूँ। अगला सवाल, What is the factor influencing physical development? Hereditary, environment, sports and exercise या all of the above? बताइए। लड़कों को बड़ा शौक, लड़कों को बड़ा शौक होता है अपनी हाइट को नापने का, किससे? माता पिता से। तो धीरे धीरे आपकी हाइट बढ़ रही होती है, तो जनरली माँ की हाइट पिता से छोटी होती है, तो सबसे पहले बच्चा मम्मी से नपता रहता है, मम्मी मैं अब इतना रह गया, अब बस इतना रह गया, आपके बराबर होने वाला हूँ। धीरे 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 बच्चा मम्मी से बड़ा होने लगता है ना। वेरी गुड आकांक्षा, बहुत बढ़िया, शाबाश गुड़िया, वेल डन, मजे मज़ा आ गया। बाकी ये लोग बाकी नहीं पढ़ेंगे, इनको इनका मतलब इनको पढ़ना नहीं है, ये सब खेलने आते हैं और मैं भी इनको खिलाता रहता हूँ, क्योंकि भगवान का हाथ हमेशा ऐसे, I am not saying I am God, <laughs> क्योंकि forgiveness is the quality of God, मेरे अंदर नहीं है वो। भगवान जी के बारे में बोल रहा हूँ, भगवान का हाथ हमेशा ऐसे ही रहता है। आप बोलोगे भगवान जी मैं कर सकता हूँ, मुझे बस आपका आशीर्वाद चाहिए। भगवान बोलेगा तथास्तु बेटा, हो जाएगा, तू चिंता मत कर। आप संशय में रहते हैं, आप डाउट में रहते हैं, सर होगा कि नहीं होगा, सर कर पाऊंगी कि नहीं कर पाऊंगी। भगवान फिर भी ऐसे बोलेंगे तथास्तु बेटा, मैं होने भी नहीं दूंगा, तू चिंता मत कर, ऐसी सोचती रहे। मैंने तुझे चिंतन करने को बोला है और तू चिंता कर रही है, शाबाश, लगी रहे। <laughs> अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 24। ओहो, क्वेश्चन पढ़ो और बताओ। मैं तो इस क्वेश्चन को पढ़ना भी नहीं चाह रहा हूँ, इस क्वेश्चन को पढ़ना मुझे लगता है आपकी तौहीन हो जाएगी। जियो बाप जियो, शाबाश। आईक्यू की गणना करने के लिए इनमें से कौन सा सूत्र सही है? M A by C A multiply by hundred. ये तो बहुत बच्चे वाला क्वेश्चन हो गया। मैं क्वेश्चन का थोड़ा सा लेवल बढ़ाता हूँ, थोड़ा सा, इत्तू सा। मुझे आप ई क्यू का फॉर्मूला बताओ। हैं सर ये क्या होता है? अब मुझे आप इसका नाम भी बताओ कि किस, इसके बारे में किसने बात की है। क्वेश्चन ये है। हम्म अमित राणा भाई बताओ, पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, कहाँ जा रहे हो? नहीं नहीं समझ में आ रही बात। हम्म। चलो आपको कुछ सुनाता हूँ।
और ये भगवान के कॉन्टेक्स्ट में है, ठीक है, इसको कहीं और मत ले जाना क्योंकि प्रभु के अलावा मुझे <laughs> कुछ और अट्रैक्ट करता नहीं है। सुनाऊं कुछ आपको, कुछ सुनाऊं? पहले इसका आंसर दो, फिर मैं आपको एक बढ़िया चीज़ गा के सुनाता हूँ, कुछ अच्छी चीज, अच्छी चीज़ सुनाता हूँ, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इस क्वेश्चन का आंसर दो। अरे वो ठीक है, इसका answer M A by C A है, ये हो गया, ए ऑप्शन सही है। मैंने आपसे ये पूछा इसका फॉर्मूला क्या होता है और ये किसने दी है, कुछ नाम कुछ तो लिख दो। अब कुछ कुछ शिकारी लोग गूगल करने लगे होंगे, सर ये तो कभी सुना ही नहीं। नहीं, कुछ लोग ऐसे बोल रहे थे आप बहुत स्लो पढ़ाते हो, आपका तो बहुत लेवल ही थोड़ा सा है। ओहो सर सुनाइए, कितने तैयार है सर सुनाइए, हम तैयार हो गए। उसको पहले कमाओ तो सही। इमोशनल इंटेलिजेंस का फॉर्मूला मुझे कौन बताएगा? <laughs> पता ही नहीं है कहाँ बताएंगे, पढ़ो तब ना कुछ होगा। सिंपल है, इंटेल इमोशनल क्वेश्चन बात की है इसके बारे में डैनियल गोलमैन ने। किसने बात की है? डैनियल गोलमैन ने। और फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पर मेंटल एज है, वहां पर सिर्फ ई क्यू कर दो, बाकी सब ठीक है, सिंपल। बताओ, इतना टुच्चू सा क्वेश्चन आपको दिक्कत दे गया है। आ जाओ अगला सवाल 25, निम्नलिखित में से किसने चिंतनशील सोच का वर्णन किया है? डीवी, रॉस, वुडवर्थ या ड्राइवर? वुडवर्थ की एक फेमस लाइन है, मैं आपको बताना चाहूंगा। पहले आपको 25 का आंसर दीजिए। सुनबा गुरुदेव, सुनबा बचुआ, सुनवा ओ मेरे बबुआ। रिफ्लेक्टिव थिंकिंग, और रिफ्लेक्टिव थिंकिंग के दो प्रकार कौन से होते हैं फटाफट से बताओ। चलो ये काम मैं ही कर देता हूं। एक होता है अभिसारी चिंतन, एक होता है अपसारी चिंतन। अब मुझे इसका आंसर बता दो एक बार 25 का। वेरी गुड, शाबाश शाबाश, वेरी गुड। जॉन डीवी है इसका आंसर, जॉन डीवी है इसका आंसर। जो लोग गलत दे रहे हैं डेस्क पे खड़े होने का टाइम आ गया आपका। हम्म, अगला सवाल question number 26, which is not included in the levels of reasoning inductive. तर्क के स्तरों में कौन सा शामिल नहीं है अधिष्ठापन का? बताइए क्या बात है। इंडक्टिव रीजनिंग, आगमन विधि के बारे में बात कर रहा है, ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंट, जनरलाइजेशन। हम्म, बताइए फटाफट से। जब आप इंडक्टिव रीजनिंग की बात कर रहे हैं तो आप कहां पे जाते हैं, कैसी बात करते हैं? अरे बोलो, एग्जाम्पल टू रूल जाते हैं कि नहीं जाते हैं? पहले एग्जाम्पल देते हो, फिर धीरे धीरे बच्चों को रूल बनवाते हो उसका, है ना। तो जब एग्जाम्पल देते हो तो उसमें आप बच्चे से ऑब्जर्व करवाते हो, एक्सपेरिमेंट करवाते हो, बहुत सारे एग्जाम्पल देते हो, फिर उसका एक जनरल रूल बनाते हो। इमेजिनेशन की बात यहाँ पर नहीं आती है। डी ऑप्शन सही है। मिस मधु आपका ठीक है और अंजलि का ठीक है। हे अंजलि, अंजलि कौन, कौन सी वाली रील मेरे को याद आ रही है? कौन बोलता है इसे?
पता नहीं कोई बोलता है, मतलब मेरे कानों में <laughs> आ गया। Okay, 27, failure in retention and recall. जब आपने कुछ पढ़ा और आपने याद नहीं किया तो ये आपकी गलती है। क्यों? क्योंकि आपने रिवाइज किया ही नहीं। रीजन क्या है? मैंने बताया था आप अलर्ट दिन के बहुत कम समय होते हैं, बाकी समय तो आप सुस्ता रहे होते हैं, आपको उस बात से कोई मतलब ही नहीं है। तो जो भी पढ़ा करो उसके दिन के दिन रिवाइज कर लिया करो। Class work is equal to homework, याद रखो इसको अगर जिंदगी में कुछ करना है तो। वेरी गुड, निगमन में rule to example, very good. कभी खुशी कभी गम में। अच्छा, आपने किसी बात का जवाब दिया होगा, मैं भूल गया मैंने क्या पूछा था, क्योंकि थोड़ा शाहरुख खान, मेरा जीवन तो है तेरा साया। अच्छा शाहरुख खान, हाँ अच्छा हाँ ठीक ठीक ठीक, अंजलि, हाँ याद आ गया, याद आ गया, है ना, ठीक ठीक, हाँ कभी खुशी कभी गम में Anjali, very good very good, ठीक ठीक ठीक, पूरा लिखा करो ना यार, हाँ समझ गया मैं। देखो शाहरुख खान के नाम से कितने खुश हो गए। <laughs> 27 का आंसर बता दो, शाबाश, ए ऑप्शन सही है, फॉरगेटिंग बोलते हैं, सिंपल था। 28, the main characteristic of basic instinct is that which is found only in. 28 का आंसर क्या है? मूल प्रवृत्ति का मुख्य लक्षण वह है जो केवल में पाया जाता है, मनुष्य में, बिल्ली और चूहे में, सभी जीव, और यह जन्मजात और प्राकृतिक है या कलाकार लोगों में पाया जाता है। सर आप अपने स्टूडेंट की गवर्नमेंट जॉब लगवा के ही मानेंगे, मैं मानूँगा ही नहीं, मैं मानूँगा ही नहीं फाइनेंशियल फ्रीडम, ये तो मेरा हक है। <laughs> क्या है जी? मूल प्रवृत्तियाँ सभी में होता है भैया, ये जो मूल प्रवृत्तियाँ होती है सब में होती है, ठीक है, ये जन्म से होती है, सभी जीवों के अंदर होती है। अगला सवाल, मेहनत करोगे तो जरूर लगोगे, अभी ऐसे टाइम पास करते रहोगे तो कैसे हो पाएगा, बताइए। और ये क्वेश्चन मुझे याद आ रहा है, मैंने शायद कल भी कराया था। 6 से 14 आयु वर्ग के बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। आर्टिकल 26, अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 45, अनुच्छेद 21 ए। अब यहाँ पर बात की गई है किसकी, राइट की बात की गई है, तो क्वेश्चन में कोई गलत नहीं होना चाहिए। कल मैंने बताया था आपको, ऐसे ऐसे करके कुछ बताया था मैंने, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, याद आ रहा है कुछ? सो जाते तो मतलब सब कुछ भूल जाते हैं ये लोग। 29 का आंसर, अरे बोलोगे नींद आ रही क्या? 29, वेरी गुड, शाबाश, डी ऑप्शन, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद, बहुत बढ़िया। क्रैशमर की बात आ गई है, क्रैशमर क्या बोलते हैं? क्रैशमर ने व्यक्तियों को इनमें से किस मुख्य प्रकार में वर्गीकृत किया था? एस्थेनिक, एथलेटिक, पिकनिक या all of the above. Sir UP में साइकोलॉजी की वैकेंसी नहीं आती, गुड़िया बहुत जल्दी आएगी, एक डेढ़ साल हो गया, पीजीटी के लिए तैयारी करते रहो, बहुत जल्दी वैकेंसी आएगी, आएगी आएगी आएगी। ये BPSC इतनी तेज से चल रहा है, डीएसएसबी और इन पे यूपी वालों पे कान पे जू नहीं रेंग रही, पता नहीं क्या कर रहे हैं ये लोग, हैं बताओ। हेडमास्टर की वैकेंसी चालीस हजार वैकेंसी निकाल दी, यूपी में वैकेंसी आएगी ना भाई साहब, तोड़ी मचा देंगे। क्या लिख रहा है मेरा दोस्त? आप सर दिल जीत लेते हैं, बस थोड़ा थोड़ा थ्योरी भी करवा, हाँ करवाता हूँ सुमित भाई, थोड़ा थोड़ा क्यों, पूरा पूरा करवाऊंगा, सौ सौ ग्राम थोड़ी थोड़ी थ्योरी करवाऊंगा, पूरी एक एक किलो भर भर के देंगे आपको थ्योरी। लिखो कौन सी थ्योरी करनी है आपको, पर थ्योरी में चीज़ें पेड में करता हूँ दोस्त, हाँ आपको भी कराएंगे, आपको भी, डोंट वरी। बोलो सर हमारे प्यार में कोई कमी रह गई क्या? ना ना ना, गलत नहीं सोचना है, प्यार आपका बहुत। डी ऑप्शन सही है, वेरी गुड, डी ऑप्शन। अरे बताया था ना, पिकनिक, एथलेटिक, एस्थेनिक, पिकनिक वाले कौन थे? पी, पी माने पिकनिक वाले, घूमने फिरने वाले, बहुत ज़्यादा खाएंगे, मोटे हो जाएंगे, एक्सरसाइज नहीं करेंगे, आपके जैसे। एथलेटिक मेरे जैसे, एक्सरसाइज करेंगे, कम खाएंगे, बाहर का नहीं खाएंगे, बहुत सारी एक्सरसाइज करेंगे, मेहनत करेंगे, फिट रहेंगे, हैं। और एस्थेनिक बिल्कुल बिल्कुल मरीले से कि फूंक मार दो उड़ गए। अगला सवाल, बहुत जल्दी होगा, बहुत जल्द होगा। The purpose of TET is to measure which of the following? Intelligence, personality, aptitude या values? TET से आप क्या मेजर करते हो बताओगे जरा? अच्छा क्वेश्चन है, जो आप BS TET का एग्जाम दोगे, आप ये BS TET का एग्जाम दोगे तो इससे आप क्या मेजर करेंगे? आ, आ, गलत हो गया। Unit 15, I am also in paid batch. ठीक है सुमित, यूनिट 15 आपको नेक्स्ट क्लास में यूनिट 15 ही करेंगे, ये यूनिट 15 ही करेंगे। मुझे इतना ऐसा लग रहा है कि आप यूनिट 15 से बहुत ज़्यादा डरे हुए हैं, चिंता मत करो, इस यूनिट 15 के ही पहले काम तमाम करते हैं, चिंता मत करें मेरे भाई, आपने बोल दिया काम हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। दे दिया शमोली, मैंने आपका भी जब बात का जवाब दे दिया। 31 का आंसर आप जवाब दो, इसका मतलब है एप्टीट्यूड। आप टीचर हैं, आपसे पैडागोजी पूछी जाती है। बाहर बहुत सारे लोग इंसान ऐसे जिनको ज्ञान तो बहुत है बट रोड पे घूम रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनको डिलीवर करना ही नहीं आता। तो आप भी ऐसे टीचर मत बनना कि आपको ज्ञान डिलीवर करना ना आए।
Getting my point? आपने कोई चीज़ सीखी तो आप उसको सरल शब्दों में बता सके, समझा सके किसी और को, तब आप टीचर हैं। अगला सवाल, मैं इस गुड़िया का सवाल ले लूँ, बहुत परेशान है। Shimoli D E day 171, sir Bihar state eligibility test का एग्जाम कब होगा प्लीज़ बता दीजिए। मैं बताया, मैंने आप ही के लिए बोला, बहुत जल्द होगा, बहुत ही जल्द होगा, तैयारी करते रहो ना आप। एडमिट कार्ड आएगा तो आपको पता चल जाएगा। आ जाओ। Consolidation theory explains which of the following? Learning, memory, motivation, creativity. देखो मैं ऐसा करूंगा, इस क्लास में 10 क्वेश्चन में थोड़ा स्लो कराऊंगा, आराम आराम से कराऊंगा, फिर अगले 10 क्वेश्चन में थोड़ा फास्ट कराऊंगा, अगले 10 फिर स्लो फिर फास्ट, तो ऐसे करते रहेंगे तो आपकी रिदम बनी रहेगी, समझ रहे हो? वरना मुझे नहीं लगता कि आप लोग झेल पाओगे। आप इतने मतलब चाय कॉफ़ी कुछ लेके आओ, बैठो और सीधे बैठो, कमर की हड्डी रीढ़ की हड्डी सीधी करो पहले तो, लेट के देखे रहते रजाई में, सीधे बैठ जाओ, सावधान। अगला सवाल, सिद्धांत निम्नलिखित में से किसकी व्याख्या करता है? सीखना, मेमोरी, प्रेरणा या रचनात्मक? बताओ। 32, शाबाश, वेरी गुड। मेमोरी, मेमोरी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जब आप कुछ करते हो, consolidation on theory explains memory, स्मृति के बारे में बात करता है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सी शैक्षणिक मनोविज्ञान की सबसे व्यक्तिपरक पद्धति है? Which of the following is the most subjective method? भाई साहब सब्जेक्टिव दो चीजें होती है, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव, अभी बताया था। सब्जेक्टिव मतलब मैं आपसे ये पूछूं कि सब्जेक्टिव में आपसे ये पूछूं कि आप अपने बारे में कुछ बताइए, आप पूरा ऐसे लिख देंगे। अपने बारे में तो कम लिख पाएंगे, अपने दोस्त के बारे में ज़्यादा लिख देंगे, या आपको जो पसंद है उसके बारे में तो सर पूरी थीसिस लिख देंगे हम, है ना, सब्जेक्टिव। अगर मैं पूछूं कि आपका बर्थडे कब आता है तो आप एक ही आंसर दे पाएंगे, इसमें कोई दो तो आंसर दे नहीं पाएंगे। मैं पूछूं आपके पिताजी का नाम क्या है, आप एक ही आंसर दे पाएंगे। मैं पूछूं कि आप कौन से देश में रहते हैं, आप एक ही आंसर दे पाएंगे। मैं पूछूं आप क्या बनना चाहते हैं, इसमें तो आप दो तीन आंसर दे भी सकते हैं, क्योंकि आप मल्टी टैलेंटेड पर्सनैलिटी हो सकते हैं। शाबाश, फटाफट से आपके भी नंबर फ्लक्चुएट कर रहे हैं ऐसे ऐसे। चलो शाबाश, आ जाओ आ जाओ फटाफट से। चलो आपको एक शेर सुनाते हैं, आपको एक शेर सुनाते हैं, चलो सुनो। पहले इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। वेरी गुड, आंसर क्या है? A A A, very good, introspection. क्यों? क्योंकि यहाँ पर सब्जेक्ट मतलब जिस पर एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है वो कुछ भी बता सकता है अपने बारे में, आपको मानना पड़ेगा। क्यों? किसी के अंदर तो घुसे नहीं हो आप। अरे हाँ कि ना। अगला सवाल, न पीने का शौक है न पिलाने का शौक है। वाह वाह गुरुजी बहुत बढ़िया, बहुत देर में आए। न पीने का शौक है न पिलाने का शौक है, हमें तो बस नजरें मिलाने का शौक है। My God गुरुजी आप तो खतरनाक हो रहे हो। <laughs> न पीने का शौक है न पिलाने का शौक है, हमें तो बस नज़रें मिलाने का शौक है, और नज़रें मिली भी तो उनसे मिली जिन्हें आंखों से पिलाने का शौक है। किसकी बात कर रहे हैं? बांके बिहारी जी की बात कर रहे हैं। कभी आप वृंदावन जाएं तो उनको देखें, उनकी आंखें हैं ना, आंखों से पिलाते हैं वो आपको। ठीक है, बहुत बढ़िया। ये, <laughs> ये मेरा भाई, वो दिल तोड़ के हंसती हो मेरा भाई, जिंदगी में और भी बहुत कुछ है इनसे आगे, थोड़ा ऊपर उठो जी। एल्बर्ट बंडूरा की बात हो रही है। लर्निंग के चैप्टर में हमने पढ़ा था what is that vicarious learning. आप ऑब्जर्वेशन करके सीखते हो, बेबो डॉल का एक्सपेरिमेंट था ये। सोशल लर्निंग थ्योरी मैंने बता ही दिया इसका answer, very good, A option सही है। इसका नया नाम क्या है? इसका नया नाम आप में से कोई बताना चाहेगा? अपडेटेड इंफॉर्मेशन लीजिए आप, नया नाम बताएं इसका। हाँ, मैं ऐसे ही हर पंद्रह मिनट में कुछ ना कुछ आपको सुनाता रहूंगा, बट आप लोग यहीं रहो, जाओ मत कहीं, मेरा मन नहीं लगता आपके बिना, यहीं पे रहो, स्टे here, stay here. हाँ सर जी सिंगिंग ज्वाइन करो, सर जी एक्टर बन जाओ, सब कुछ बना दो मुझे, बस टीचर मत बने रहने देना, है ना। आ जाओ, अगला सवाल, इसका अपडेटेड वर्जन बता दो, इसका नया नाम क्या है थर्टी फोर का? सोशल कॉग्निटिव थ्योरी क्या है? सोशल कॉग्निटिव थ्योरी, इसी का दूसरा नाम है वाइकेरियस लर्निंग, ध्यान में रखना। चलो अच्छा, इसके, इसके वो क्या है, इसके वो क्या है, टाइप्स भी बता दो। अटेंशन, रिटेंशन, रिप्रोडक्शन और मोटिवेशन। ध्यान देना, आप किसी के जैसा बनना चाहते हो उस पर ध्यान देते हो, इंसान कैसे चलता है, कैसे बात करता है, कैसे उठता है, कैसे बैठता है। रिटेंशन, उस चीज़ को धारण करते हो आप, फिर वैसे ही आप नकल करते हो, करने की कोशिश करते हो। जैसे आप अपने किसी टीचर के जैसा बनना चाहते हैं तो जब टीचर नहीं होता है तो उसकी एक्टिंग करते हैं क्लास में, है ना, तो आप रिपोर्ट और वैसा कर पाते हो तो सब लोग आपके दोस्त ताली बजाते हैं, वाह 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 वाह, very good very good very good. ठीक है, अगला सवाल थर्टी फाइव, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आकांक्षा, लाजवाब। क्वेश्चन मार्क लगाया, इसका मतलब आप पूछ रहे हैं, आप सही हैं बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट श्योर है, विश्वास रखिए अपने ऊपर। What is not included in observational learning? Momentum, motivation, retention या फिर अटेंशन। अवलोकनात्मक अधिगम में क्या शामिल नहीं है? गति, प्रेरणा या फिर प्रतिधारणा या फिर ध्यान दें। थर्टी फाइव, थोड़ा स्पीड से बढ़ाओ, चलो चलो, शाबाश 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 शाबाश, वेरी गुड। क्या है? गति, मोमेंटम वाली बात नहीं है, मोटिवेशन होता है, रिटेंशन होता है, अटेंशन होता है। ए ऑप्शन सही है यहाँ पे। अगला सवाल, पांच क्वेश्चन बहुत स्पीड से करेंगे हम। The number of steps in Herbart approach, Herbart के अप्रोच में कितने हैं? तीन, चार, पांच, आठ, नौ, दस, बारह, कितने? पांच क्वेश्चन बहुत स्पीड से, पांच क्वेश्चन चालीस तक इतनी गोली की स्पीड से करेंगे। थर्टी सिक्स का आंसर क्या है?
फाइव, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, आंसर बी सही है आपका। अगला सवाल, operant conditioning mainly emphasis on the teacher, on the atmosphere, reinforcement on the learning. Five, four, three, two, one, very good. पुनर्बलन की बात करती है, किसकी? पुनर्बलन की बात करती है, सुदृढ़ीकरण नहीं होता, पुनर्बलन होता है। क्या बोलते हैं इसको? पुनर्बलन। कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का सर, सतत और आंशिक। वेरी गुड, और धनात्मक और ऋणात्मक, पॉजिटिव और नेगेटिव। अगला सवाल, Which school of psychology known as the black box? Wow, काला डब्बा। मनोविज्ञान के किस विद्यालय को ब्लैक बॉक्स के नाम से जाना जाता है? अच्छा क्वेश्चन है ये, अच्छा क्वेश्चन है। मुकेम्बो खुश हुआ। किसको बोलते हैं? फाइव, फोर, थ्री, टू, जीरो। आपके दिमाग की कसरत करा दूंगा भाई साहब। अगला सवाल, गोलमैन, अभी मैंने बात की थी डेनियल गोलमैन, किसी क्या बोला था इन्होंने? ईक्यू, इमोशनल इंटेलिजेंस के बारे में बात की थी। गोलमैन, मेयर और सोल्वी ने क्या जाना जाता है? आध्यात्मिक बुद्धि, व्यक्तित्व परीक्षण, भावनात्मक बुद्धि, या फिर मैंने आंसर ही दे दिया आपको। चलो सी ऑप्शन है, आगे बढ़ो। Operation black board came in which five year plan? आप इसका प्लान बताओ, मैं ईयर बताऊंगा आपको। फोर्टी, जल्दी जल्दी जल्दी, शाबाश। अरे कहाँ चले गए, पता नहीं कहाँ चले जाते हैं। नाइनटीन एटी सेवन, वेरी गुड, सातवें मैं था नाइनटीन एटी सेवन, बहुत बढ़िया, शाबाश। खूंखार हो चुके हैं आप लोग, आ जाओ। अब पांच सवाल थोड़ा सा आराम से करेंगे। What is the age group of children in maze test? जो भूल भुलैया वाला परीक्षण है, भूल भुलैया किस मूवी में है? कार्तिक आर्यन है ना, मुझे अक्षय कुमार वाली याद है। और ये बताओ, मैंने एग्जाम्पल दिया था किसी क्लास में, जो अक्षय कुमार वाली भूल भुलैया मूवी है उसमें विद्या बालन को कौन सा रोग, कौन सा डिसऑर्डर होता है, मैंने बताया था ना सुबह आपको, बताओ जो लोग सुबह वाले हैं। सर जी आप स्क्रीन के सामने नहीं रहते हो तो मन नहीं लगता है। कुछ बोल रहे थे कि स्क्रीन के सामने रहते हो तो हमसे डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं। <laughs> कमाल करते हो पांडे जी। है forty one, three to fourteen, very good, three to fourteen. क्या बोला है इसमें? मेज टेस्ट के बारे में बात की है। अगला सवाल forty two, which theory of emotion was propounded by the Jerome Singer and Stanley? O O Jerome Singer and Stanley, S S S S, very good, split personality, wow, ठीक है, वेरी गुड। तृप्त याद है आपको, शाबाश। भूतनी का <laughs> सिंपल आने दो, मैसेज डिलीट कर दिया मैंने, पढ़ लिया शिवानी, मैंने पढ़ लिया, अब तो हो गया, हो गया, अब आप, आप फंस गए आप। <laughs> इतनी स्पीड से डिलीट करा सर ने।
कि सर पढ़ ना लें, पर सर ने पढ़ लिया। मैं जो पढ़ना चाहता हूँ मैं पढ़ लेता हूँ, कोई बात नहीं शिवानी, मैंने कुछ नहीं देखा है, सब ठीक हो जाएगा। 42, अरे एस एस से याद रखो, एस एस का डबल बल्ला होता है, एस एस मतलब double factor theory, B option. अगला सवाल, who wrote the book of dictionary of psychology? Wow, dictionary of psychology किसने लिखी है? 43, फटाफट से जल्दी बोलो किसने लिखी है? कोलमैन ने लिखी है, सी ऑप्शन सही है आपका। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम खराब नहीं करना है। ओके, सी के बाद क्या आता है? डी, सी डी, तो C Coleman dictionary, Coleman dictionary, C D, याद कर लिया करो ऐसे। Learning poems are the example of what? सीखना, कविताएं इसका उदाहरण है, कविताओं को सीखना, उनको याद करना क्या होता है? Transfer of learning, serial learning, insight learning, cognitive learning. मेरे ख्याल से मुझे ऐसा लग रहा है तुम में 50 क्वेश्चन की हिम्मत बच रही है बस। हम्म, तुम तो थक गए भैया, मैंने अभी तक एक सिप पानी का नहीं पिया है जब से क्लास में आया हूँ, और तुम तो पता नहीं 2-3 बार उठ के थोड़ा बरामदे में भी घूम आए, मम्मी से भी बात कर ली, पापा से भी बात कर ली है, और फिर भी तुम थक गए। आ जाओ फटाफट से, फटाफट जल्दी आओ। 44 का आंसर क्या है? वेरी गुड, इसको बोलते हैं सीरियल लर्निंग बोलते हैं। आपको कविताएं में राइम्स होती है ना, अरे कविताएं में तुकबंदी होती है कि नहीं होती है, तो उसको आप इससे आप याद कर पाते हैं। बी ऑप्शन सही है। 45, which of the following is not a core concept, not a core concept of Lewin's. अब ये कर्ट लेविन की थ्योरी मैंने आपको कल ही पढ़ाई है, कर्ट लेविन की थ्योरी कल ही पढ़ाई है मैंने आपको, क्षेत्र सिद्धांत मैंने सब बताया, इनमें से एक एक बात बताई है और जो बात नहीं बताई है वही इसका आंसर है। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में आपसे नोट पूछा गया है। अरे हाँ कि ना, बोलते नहीं है बिल्कुल भी, मुंह को बिल्कुल सी के रखते हैं। ऑफलाइन क्लास में होते ना, समझ जाओ बस। <laughs> नहीं थके, चलो शाबाश, वेरी गुड। थकना मना है, आप जवान हो यार, आप कैसे थक सकते हो? लक्ष्मण जी 14 साल नहीं सोए, आप 14 दिन मत सो ना, क्या हो जाएगा? कुछ भी नहीं होगा। हैं? ऐसे करते हैं आप लोग, बताओ। आप जो ठान लो, मतलब आदमी जो ठान ले, इंसान जो ठान ले, वो कर ना सके, हो ही नहीं सकता। वेरी गुड, ए ऑप्शन सही है, क्योंकि मैंने डिफ्रेंशिएशन के बारे में बताया नहीं, और मैंने बताया था, मैंने ये पढ़ाया था कि इनके जो थ्योरी है वो मोस्टली चीज़ें इन्होंने साइंस बैकग्राउंड से ली हुई हैं। वेक्टर, टोपोलॉजी, वेक्टर फिजिक्स में पढ़ते हो, टोपोलॉजी आप मैथमेटिक्स में पढ़ते हो, फील्ड आप फिजिक्स में पढ़ते हो, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। तो मैंने फिर डिफ्रेंशिएशन आपको कुछ बताया ही नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है। ओके, चलो शाबाश। अगला सवाल, दर्शन शास्त्र के एक भाग के रूप में मनोविज्ञान का जन्म किसने कहा है? प्लेटो, एरिस्टोटल, बार्कले या फिर Watson? Come on, what is that? Who said the birth of psychology as a part of philosophy? 46, 46, परी, सर जी दो बच्चों की माँ हूँ। वेरी गुड परी जी, बच्चों का भी ध्यान रखना है, आप पढ़ाई भी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, जरूर सफल होंगे आप। बस इसी चीज़ को आप कंटिन्यू करके रखो, प्लीज़ कंटिन्यू रखो इसको। बच्चों को सुला दिया करो दस बजे का, सो जाओ, अब मेरे गुरुजी आने वाले हैं, हम अब पढ़ेंगे। ओके, 46 का आंसर क्या दे रहा है? वेरी गुड, शाबाश, एरिस्टोटल है इनका आंसर, बी ऑप्शन सही है। अगला सवाल, we can consider as best reinforcement schedule. जो आप सर्वोत्तम पुनर्बलन का जो कार्यक्रम होता है, सबसे बेस्ट कौन सा वाला होता है इनमें से बताइए। फिक्स्ड वाला इंटरवल वाला होता है, फिक्स्ड रेशियो होता है, वेरिएबल इंटरवल होता है, वेरिएबल रेशियो होता है। इस क्वेश्चन पे थोड़ी देर हम चर्चा करना चाहेंगे क्योंकि ये समय की मांग है, ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना ही होना चाहिए। इस क्वेश्चन का 46 7 का आंसर मैं देखना चाहूंगा कौन क्या दे रहा है। 47 का आंसर बताइए, 47 का आंसर बताओ जल्दी। अब ये बात तो पक्की है कि फिक्स वाला तो होगा ही नहीं। अरे हाँ कि ना, फिक्स वाला तो कुछ होगा ही नहीं इनमें से, समझ रहे हो? तो वेरिएबल वाला होगा तो ए और बी ऑप्शन तो आपका कट गया। अब कौन सा ऑप्शन होगा इसमें से फिर, सी या डी? ए तो नहीं होगा, फिक्स तो कुछ होता ही नहीं है। वेरिएबल की बात करो आप, वेरिएबल इंटरवल या वेरिएबल रेशो, तो आपका वेरिएबल रेशो वाला अच्छा होगा। सर अब आप इसको समझा दो एक बार। सर जी नमस्ते, सर जी टेलीग्राम पर किस नाम से प्लीज़ बता दीजिए। संगीता जी टेलीग्राम आ, आप नाम साइकोलॉजी बाय नीरज यादव करके आप उसमें ऐड हो सकते हैं। और इस कमेंट जब वीडियो खत्म होगी तो नीचे कमेंट में पिन बॉक्स में कर दिया जाएगा वेरिएबल। अब इसके बारे में समझो जरा, डी ऑप्शन सही है, मतलब कि कभी बच्चे ने, कभी आपने रीइंफोर्समेंट दिया दो क्वेश्चन के बाद, कभी आपने दिया पांच क्वेश्चन के बाद, कभी आपने एक ही क्वेश्चन के बाद दे दिया। तो इससे क्या होगा, आपका सब्जेक्ट, आपका विद्यार्थी लर्निंग की सतत प्रक्रिया में रहेगा, वो करता रहेगा करता रहेगा, पता नहीं मैडम और सर कब खुश हो जाए और कब मुझे चॉकलेट या शाबाशी मिल जाए। समझ गए मेरी बात? सर आप एनटीटी की क्लास लेते हैं, ये एनटीटी की क्लास ही मान ले गुड़िया इसको, यही है जो भी कुछ है, पढ़ लो इसको। क्लासेस वगैरह कुछ अलग से नहीं होता, ये सब नाम रखे जाते हैं ऐसे ही। जो मैं पढ़ा रहा हूँ ये ये एनटीटी में भी आता है, इलेवन ट्वेल्थ में भी आता है, bpsc में भी आएगा, यूजीसी नेट में भी आएगा और यूपीएससी में भी आएगा। बस इनका लेवल बढ़ता रहता है उस चीज़ का। तो आप लोग ये मत पूछा करो, खासतौर से मेरी क्लास में तो बिल्कुल ही मत पूछा करो कि सर ये क्लास इसके लिए एप्लीकेबल है कि नहीं है। अगला सवाल, The humanistic approach is promoted by, मानवतावादी दृष्टिकोण को बढ़ावा मिलता है किससे? William Wundt, Abraham Maslow, Carl Roger या वुडवर्थ? बताओ जी फटाफट से। स्पीड बढ़ा लो यार थोड़ा, आप तो सोने लग गए। फिर से टाइम आ गया क्या, कुछ सुनाना पड़ेगा क्या? हाँ वाह वाह वाह, कुमार गौरव फुल मतलब शायराना अंदाज में आप, वाह वाह, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। 48 का आंसर क्या है? चलो इसका आंसर तो आपने दे दिया, वेरी गुड। चलो सी ऑप्शन है कार्ल रोजर। अब आप ये बताओ कि ये किसके फादर हैं? ये जो फादर हैं ये जनक हैं, किसके जनक कहे जाते हैं? इन्होंने क्या ऐसा काम किया जिनको इनको फादर ऑफ डैश कहा जाता है? फादर ऑफ डैश किसका कहा जाता है बताओ, मुझे याद आ गया तो मैं बताना चाहूंगा आपको। कार्ल रोजर है इसका आंसर। और कार्ल रोजर को किसका पिता कहा जाता है? अरे बोलोगे bpsc वाले का सो गए क्या? किसका पिता कहा जाता है कार्ल रोजर को? अह, सुनी नहीं रहे बिल्कुल। अरे नॉन डायरेक्टिव काउंसलिंग, काउंसलिंग कितने तरह की होती है? दो तरह की, डायरेक्टिव और नॉन डायरेक्टिव। तो नॉन डायरेक्टिव काउंसलिंग के फादर कौन है? कार्ल रोजर। ध्यान में रखना इसको, पढ़ेंगे हम इसको भी। अगला सवाल, एक स्वतंत्र विषय के रूप में शैक्षिक मनोविज्ञान का पहली बार अध्ययन तब किया गया जब 1900, 1890, 1905 या 1920। बता दे मेरे बच्चे, बता दे, शाबाश शाबाश, ढीला मत पड़ो, आ जाओ, बहुत अच्छे मेरे बहुत प्यारे बच्चे, मेरे राजा बाबू, बता दे। 49, वेरी गुड, शाबाश। बी ऑफ इसका क्या है? 1920, डी ऑप्शन सही है, वेरी गुड। अगला सवाल, चलो 5-7 क्वेश्चन थोड़ा स्पीड से करेंगे। A teenager who performs task with his left hand such as taking food, Hindi में पढ़ता हूँ। एक किशोर जो बाएं हाथ से काम करता है, जैसे खाना लेना, खाना, लिखना, ऐसा व्यवहार करता है, तो क्या है वो? हेरिडिटरी है, डेवलपमेंटल है, इरेक्टिक है, या क्या है? What is it? क्या है ये? कुछ लोग होते हैं दोनों से काम कर पाते हैं, उनको क्या बोलते हैं? Ambidextrous. What do you call them? And क्या बोलते हैं उनको? बी ऑप्शन सही है, वेरी गुड, शाबाश। डेवलपमेंटल बिहेवियर है और कुछ नहीं है, बी ऑप्शन सही है, बी। अगला सवाल आपका है, चलो यही वाला क्वेश्चन आ जाओ। ये वाले क्वेश्चन मैंने कराए थे, इन क्वेश्चन को बहुत स्पीड से करेंगे हम, बिल्कुल गोले की स्पीड से। तीस दस क्वेश्चन, पांच मिनट में दस क्वेश्चन। विद्युत आघात एवं उच्च ध्वनि किस प्रकार का पुनर्बलन है? अब मैंने बताया था यहाँ पे इलेक्ट्रिक शॉक और लाउड नॉइस को जब बच्चा पढ़ रहा है तो उसको हटा लेना, उसको खींच लेना, तो क्या हो गया, ये नेगेटिव रीइंफोर्समेंट दिया ताकि बच्चे की पढ़ाई अच्छे से हो सके। अगला सवाल, रेटिना में अवसादी स्पॉट की दृष्टि क्षेत्र में केंद्र होता है जहां वह प्राय प्रतिबिंब बनता है, तो क्या बोलते हैं इसको? फोबिया। क्या बोलते हैं? फोबिया। फटाफट से करो जल्दी, ये मैंने करवाए थे ये क्वेश्चन आपको। Keeping the intensity of the light equal for all the subject is called elimination, consistency, condition या बैलेंसिंग, काउंटर बैलेंसिंग। क्या बोलते हैं?
फास्ट फास्ट क्या बोलते हैं? बी ऑप्शन सही है। दस सवाल बहुत स्पीड से करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा टाइपराइटर का शिक्षण के समान है? मतलब आपको टाइपराइटिंग आती है तो इसके समान के जैसा क्या है? साइकिल जी नहीं, ड्राइविंग कार जी नहीं, ट्रांस टेनिस पियानो सही आंसर है आपका। अगला सवाल, जब हम प्रेरणा की बात करते हैं तो शांति की याद आ जाती है आपको, है ना? सुन लो क्या लिखा है। जब आप प्रेरणा की बात करते हैं तो अधिकतर हम लोग किस तत्व पर केंद्रित रहते हैं? डायरेक्शन, परसिस्टेंट, परफॉर्मेंस है, इंटेंसिटी। क्या आंसर है इसका? Cool cool, come on fast, very good, D intensity. मजा आ रहा है, आनंद की अनुभूति कर पा रहे हैं आप? हम्म, कैसा महसूस कर रहे हैं? चाय कॉफी कुछ ऑर्डर किया जाए आपके लिए या कुछ सुनाया जाए आपको? हम्म, लो तो फील नहीं कर रहे हैं, सब ठीक है, ओके। पानी पी लीजिए, थक गए होंगे, take a sip of water. इतना अच्छा समय है, शांत माहौल है, सिर्फ आप और हम और पढ़ाई, साइकोलॉजी, है ना? <laughs> खुश हैं आप लोग? ओह, सुनाया जाए। फिफ्टी पूरे, पचास सवाल पूरे हो गए, पचास पचपन सवाल, फिफ्टी फाइव है ये। चलो सर सुना दीजिए, सुनाता हूँ सुनाता हूँ, थोड़ा सा और, थोड़ा और, थोड़ा और, हल्का सा और। मैं I I I I want to increase your potential. नींद आने की कोशिश कर रही है बट नींद आने नहीं देंगे सर उसको हम। वेरी गुड शिवानी सर, नींद भगाने के लिए कुछ भी करेंगे। ओके चलो, question number six, which is an example of learning how to pilot a plane. आप प्लेन कैसे चलाएंगे, आप गाड़ी कैसे चलाएंगे, आप इंसान को कैसे चलाएंगे? <laughs> चलो किसको है? एप्टीट्यूड। इसको बोलते हैं जब आप कुछ करते हो एप्टीट्यूड। आप टीचर बनते हैं तो आप एप्टीट्यूड टेस्ट देते हैं, टेट देते हैं, आप बी एस टेट देते हैं, आर टेट देते हैं, हैं ये सब टेट देते हैं ना आप, स्टेट के टेट देते हैं, सेंटर का टेट देते हैं, तो एप्टीट्यूड आपका चेक होता है, वो योग्यता वाली बात हो गई है। अगला सवाल, लोगों के प्रतिनिधि समूह के जिसके लिए परीक्षण आशायित है उसको क्या बोलते हैं आप? एप्टीट्यूड, नॉर्म्स, रिपोर्ट या कंसिस्टेंसी। बी ऑप्शन आपका सही है। ये मेरी एक साइकोलॉजी है, जैसे ही क्वेश्चन पचास के ऊपर गए तो मैंने फटाफट से मैंने गिनती एक से शुरू कर दी। जैसे मैं रनिंग करता हूँ, जैसे मैं रनिंग करता हूँ तो मैं अपनी एक साइकोलॉजी बताता हूँ आपको। सुनिए सुनिए बात सुनिए। मैं जब रनिंग करता हूँ तो एक साइकोलॉजी बताता हूँ। जैसे मैं रनिंग करने जाता हूँ तो मैं एक लैप में, फर्स्ट लैप में चला तो दूर तक जाता हूँ, बट जब मुझे वापस आना पड़ता है तो एक होता है ना, मतलब एक, एक साइकोलॉजिकल बैरियर, मतलब साइकोलॉजी साइकोलॉजी के टीचर से खेलती है कि मुझे फिर से उतनी दूर जाना जितना मैं आ जाऊं। और हालांकि अगर सीधा सीधा रास्ता गोल घूम के आ जाऊं तो मुझे उतना लंबा पता नहीं चलेगा, बट जब आप भागते हो, मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, देखो ये बोलने, ये बोल रहा हूँ, चलो मैं आपको गोल ग्रेडियंट भी बताता हूँ इसके हिसाब से। एक टॉपिक है ना आपका गोल ग्रेडियंट। जैसे मान लो जब मैं रनिंग करने जाता हूँ, रनिंग करता हूँ, ऐसे रनिंग करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर पाँच किलोमीटर हो गए। अब मैं फिर पाँच किलोमीटर से वापस से यूटर्न लेता हूँ घर आने के लिए। तो जब मैं ये यूटर्न ले रहा होता हूँ तो यहाँ पर मेरे माइंड में आता है कि यार नीरज अभी इतना और चल रहा है आपको, है ना, ऐसा लगता है आपको, तो आप थकने लगते हो। उसके बाद तो अगर यही चीज़ ऐसे होती कि आप ऐसे ऐसे घूमते हो और ऐसे ऐसे आ जाते अपना कहीं से, मतलब वहीं पर, मत, समझ रहे हो ना, मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि आपको उसी रास्ते से नहीं जाना, किसी दूसरे रास्ते से वापस जाना है, तो आप आराम से पाँच के दस किलोमीटर भी चल लेंगे, बारह भी चल लेंगे, है ना। सर जी फील नहीं होता कि बहुत ज़्यादा पढ़ लिया है। Okay good, that's a good compliment for me, बहुत अच्छी बात है। चलो शाबाश शाबाश, आ जाओ अगला सवाल जी। डाइवर्जेंट थिंकिंग किसने दी है? Who propose the concept of divergent thinking, बताइए। शाबाश, पढ़ते रहो यार, पढ़ने से महत्वपूर्ण क्या है जीवन में, कुछ भी नहीं है। पढ़ोगे तो आपको अच्छा लगेगा जीवन में, सब कुछ कर पाएंगे आप। पढ़ाई तो सब कुछ है, बिना पढ़ने तो कोई कोई भी नहीं पूछता है कि नहीं। अरे गलत कह रहा हूँ कि सही बोल रहा हूँ, है ना। पढ़ने में जो मज़ा है वो मज़ा कहीं नहीं मिलेगा आपको। फटाफट से क्वेश्चन नंबर एट का आंसर गिलफर्ड, वेरी गुड, शाबाश। इन सवाल पे मैं ज़्यादा टाइम नहीं खराब करूंगा। अगला सवाल, medical model of abnormality is supported by the argument that disturbed people people bizarre behaviour of the self as. बताइए bpsc वाले आपके ये सवाल है। मुझे सबका ध्यान रखना पड़ता है भाई, bpsc वाले भी, एनटीटी वाले भी, पीआरटी वाले भी, सबका है ना। चलिए ये आपका सवाल है बीएसटेट वाले, अगर एनटीटी वालों से ना हो तो बिल्कुल लो नहीं फील करना है। How cute, so cute, okay Pathak ji thank you. चलो शाबाश शाबाश, फटाफट से क्वेश्चन नंबर नाइन। टाइम ना लगा, टाइम ना लगा, इतना समय नहीं है। ये लोग ऐसा बिहेवियर करते हैं कि मेरी तो जिम्मेदारी थी नहीं, मुझे तो पता ही नहीं। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हमारे ऑफिस में है, जैसे मान लीजिए कोई भाई पानी पिलाता है, पानी पिलाता है तो दिन में वो कम से कम सौ बार, डेढ़ सौ बार, दो सौ बार पानी पिलाता है। अरे हाँ कि ना पिलाता है। महीने में कितनी बार पिलाता है, साल में कितनी बार पिलाता है। मान लीजिए किसी दिन उससे गिलास गिर गया गलती से, तो भाई साहब उस पे लोग ऐसे चढ़ जाते हैं, क्योंकि साहब लोग तो कभी पानी लेके खुद पीते नहीं है, उनको तो पानी, उन्होंने पानी ऑर्डर किया, कोई लाया, पानी पी लिया उन्होंने। अब किसी दिन उस बेचारे से गिलास, पानी का गिलास गिर गया, उसको इतना सुना दिया कि आपसे ये काम नहीं होता है, आपसे गिलास नहीं उठाया जाता, ये है वो है। इससे पता चलता है कि उस इंसान की पर्सनैलिटी कैसी है।
बल्कि मेरे हिसाब से तो उससे ऐसा बिहेव करना चाहिए, शुक्र है आज आपसे गिलास गिरा तो सही कम से कम, वरना हम तो ये सोच रहे थे कि आप भगवान के अवतार तो नहीं है, क्योंकि आपने एक साल में कम से कम सौ हजार बार ये काम किया होगा, तब आपसे एक बार गिरा है। प्रोबेबिलिटी देख रहे हो आप, कोई काम उन्होंने दस हजार बार किया तो एक बार गिलास गिरा है। तो moral of the story is that कि जो इंसान काम करता है उससे गलती होने की प्रोबेबिलिटी होती है, जो नहीं करता वो तो फिर कोई बात ही नहीं है। तो आप क्वेश्चन कर रहे हो तो प्रोबेबिलिटी है कि चीज़ें गलत हो सकती हैं, ठीक कौन कराएगा? हम। कूल, चलो शाबाश। मनप्रीत कौर, ओके, सत श्री अकाल बोल रहे हैं आई थिंक। कौर साहब क्या लिखा है आपने मुझे बताना प्लीज़, ये क्या लिखा है आपने पंजाबी में, और पंजाबी कैसे टेस्ट करते हैं यहाँ पे, है ना? मनप्रीत कौर मुझे बताना आपने सत श्री अकाल लिखा है या क्या लिखा है, या नमस्ते गुरुजी कुछ तो लिखा है, ऐसा ही कुछ लिखा है ना? ओके, यह परीक्षण नियोजकों द्वारा कर्मचारियों का चयन करने के लिए प्रयोग किया जाता है। Psychomotor test, graduate record, vocational, व्यावसायिक विद्वान। बताओ क्वेश्चन नंबर टेन, थोड़ा जल्दी करेंगे फटाफट। वोकेशनल ट्रेनिंग, वेरी गुड, शाबाश। अगला सवाल, in which kind of personality people identify opportunities? कौन सी ऐसे प्रकार के व्यक्ति होते हैं जिसमें वो अवसरों को पहचान लेते हैं, जल्दी से करते हैं, फटाफट से करेंगे, आगे बढ़ेंगे, प्रोएक्टिव रहेंगे। What is that? Yes sir, देखा मैंने पहचान लिया ना, ओके <laughs> क्योंकि हल्का हल्का पता चल जाता है, आपने आपने यही लिखा है। हालांकि मुझे पंजाबी लिखनी नहीं आती है, बट मैं बोल लेता हूँ थोड़ा बहुत। ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਡਾਇਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਨੰਬਰ ਹੁਣੇ ਬੰਦ ਹੈ, कृपया करके कुछ देर मगरोਂ कोशिश करो। कौर साहब मैंने ठीक बोला कि गलत बोला बताएं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, अरे बता दो, प्रोएक्टिव बिहेवियर होते हैं ये लोग। अगला सवाल, कौन सी आवश्यकता के लिए मैत्रीपूर्ण एवं स्नेहशील अंतर्व्यक्ति संबंध वांछनीय है? किसके लिए वांछनीय है जी? Which need desires for friendly and affectionate interpersonal. Question number twelve, question number twelve, very good, C option सही है आपका। नीड फॉर एफिलिएशन किसने दी है? मैकलीलैंड ने दी है। किसने दी है? मैकलीलैंड ने दी है ये ये थ्योरी। पढ़िए आप सवाल पढ़िए, अब मैं जवाब दूंगा, अब मैं जवाब दूंगा, है ना? कौर साहब मैंने सही बोला था? <laughs> खुश हो रहे हैं। इस श्रेणी में तीव्र विकृतियां सन्निहित हैं। The category include severe disorder in which the individual perception of the reality is severely disorganised. What is that? क्या बोलेंगे इसको हम? इसको बोलेंगे आप साइकोसिस। न्यूरोसिस क्या विकार होता है बताओ आप? न्यूरोसिस आप में से किसी को पता? बताओ क्या होता है? The task of separating two simultaneous message depending upon the what? fourteen.
All of the above, सारा आंसर सही है, डी। अगला सवाल, who framed the learned helplessness model? Aaron Beck, Seligman या पीटरसन? सिंपल क्वेश्चन है आपका, स्टेटमेंट वाला है तो याद करना पड़ेगा, कुछ नहीं कर सकते हैं इसका। पॉजिटिव साइकोलॉजी के बारे में इन्होंने ही बात की है। अगला सवाल, In an impression formation experiment, Austin concluded that op-, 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 opinion individual are formed on the basis of what? On the basis of question number 16, B option है, very good. Information given in the beginning. इसमें मैंने एग्जांपल दिया था आपको कि फर्स्ट इंप्रेशन इज द जो last, first impression is the last impression वाली जो बात होती है, हालांकि ये बात सही नहीं है, ऐसा नहीं मानना चाहिए कि इंसान आपसे पहली बार मिला और जिस कंडीशन में मिला वैसी आपने धारणा बना ली, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इंसान से 10 बार मिलो, 20 बार मिलो, 100 बार मिलो, तभी तो आप जान पाएंगे कि वो है क्या, है कि नहीं। अगला सवाल, आहार, आदत, भाषा, जीवन शैली में प्रांतीय का कारण है। आप क्या खाएंगे, क्या पहनेंगे, कैसी जीवन शैली होगी आपकी, तो ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप रहते कहाँ हैं, वहाँ पर ज्योग्राफिकल कंडीशन कैसी है। आप पहाड़ों में रह, रह सकते हैं तो रेगिस्तान जैसी चीज़ें नहीं कर सकते, रेगिस्तान में रहेंगे तो आप हिमालय जैसी चीज़ें नहीं कर सकते, समझ रहे हो आप। तो ये सब चीज़ें हैं आपकी, ध्यान में रखिए। Industries drives the through innovation what, industry चलती है। आपका जियो आया था, जियो आया था, सारी वोडाफोन, सारी कंपनियों की उसने लाइन मतलब खटिया खड़ी कर दी थी। तो क्या किया था, कंपिटिटिव एडवांटेज, उसने पहले अपने टावर बिछाए और फिर सब अपने कंपिटिटर को मार दिया। उसको बोलते हैं फ्री जोन में जाके ट्रेड करना, फ्री जोन में जाके करना। सर हिंदी में पढ़ाते तो वर्क करते, अच्छा चलो हिंदी में पढ़ाते हैं, कोई बात नहीं। ये जो सवाल bpsc के वो हिंदी में पढ़ाऊंगा मैं। यह परीक्षण व्यक्ति के दिए गए कार्यों को सीखने की योग्यता का मापन करते हैं। कौन से? बुद्धि, अभिक्षमता, उपलब्धि या परिस्थिति। एप्टीट्यूड टेस्ट बताया था अभी आपको। वह कौन सी पद्धति है जिसमें साक्षात्कार अभ्यर्थी के उत्तर देने में बाधा डालकर तनाव उत्पन्न करते हैं? तो क्या है? प्रतिबल साक्षात्कार, स्ट्रेस इंटरव्यू। यह परीक्षण विभिन्न प्रकार की बुद्धियों के परीक्षणों के लिए आदर्श प्रतिमान बन गया है। कौन सा? टर्मन की मापनी, वेक्सलर, बिने या फिर बहुकारक परीक्षण। 21, 21, very good, Terman scales, Terman scales, very good, बहुत बढ़िया, शाबाश। विकृति माँ के 21वें क्रोमोसोम्स में, इसी को बोलते हैं ट्राइसोमी। जब बच्चे माँ, जब क्रोमोसोम्स होते हैं, एक माँ से आता है, एक पिता से आता है, एक एक्स्ट्रा आ जाता है ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम, तो क्या बोलते हैं? डाउन सिंड्रोम बोलते हैं। एनटीटी वालों को भी मैंने पढ़ाया था, फोटो भी दिखाई थी और आपको 5-6 बातें भी लिखाई होंगी, आपको याद होगा जरूर जरूर जरूर। ठीक है, अगला सवाल 23, वह कौन सा व्यक्तित्व का शील गुण है जो व्यवहार में बाह्य स्थिति कारकों के व्यक्ति को सामंजस्य स्थापित करने की योग्यता को दर्शाता है? What is that? Self evaluation, self assessment, self monitoring या self respect. Question number 23, इसका आंसर होगा सेल्फ मॉनिटरिंग। अगला सवाल, करते रहो बस, थकने का नाम मत लो आप। कौन सा सिद्धांत वह यह कहता है कि कर्मचारी जब आपका मन करे, जब आप थक जाओ ना, तो मुझे बता देना कि सर हम थक गए, सर बस सर, मैं देखना चाहता हूं कि आपका स्टेमिना कितना है। कौन सा सिद्धांत यह कहता है कि कर्मचारी काम को पसंद नहीं करते, आलसी होते हैं, जिम्मेदारी लेना पसंद ही नहीं करते हैं, हैं तो बॉस उस पर हमेशा चढ़ा रहता है। कौन सी थ्योरी होती है वो? कौन सी थ्योरी होती है? थ्योरी 24 का आंसर, वेरी गुड, शाबाश शाबाश, थ्योरी एक्स होती है वो, शाबाश। अगला सवाल, तकनीक मूलभूत आवश्यकताओं को आकलन करती है जिसमें व्यक्तियों के चित्रों पर कहानी बनाने के लिए कहा जाता है। Ink block test, thematic apperception test या वर्ड एसोसिएशन टेस्ट। चलो 30 तक ये वाले सवाल करो, उसके बाद फिर मैं आपको नए सवाल लेके आता हूँ। 30 तक आप ये वाले सवाल कीजिए, फिर मैं। नींद आ रही है कुमार गौरव, नींद आ रही है? आप तो गाना गा रहे थे, इतने सारे गाना गाए आपने, फिर भी नींद आ रही है। चलो पढ़ाई पे फोकस करो फटाफट से, चलो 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 जल्दी जल्दी जल्दी। कुमार गौरव मेरी क्लास का सबसे शैतान बच्चा है। <laughs> 25 टेट होता है थीमेटिक परसेप्शन टेस्ट। 26 the consequences of deprivation of, ये ये वाला छोड़ दो, ये वाला छोड़ दो। अब आप करते हैं कुछ दूसरे सेट ऑफ क्वेश्चन करते हैं। चलो ये आपको मुश्किल लगेंगे, मैं आपको कुछ और कराता हूँ। चलो चलो रुको रुको रुको, कुछ आपको आपको अच्छे वाले क्वेश्चन कराता हूँ। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। चलो ये वाले क्वेश्चन का आंसर दो। What work as reinforcing agent to drive, drive के लिए एक पुनर्बलन अभिकर्ता के रूप में क्या कार्य करता है? मनप्रीत कौर, अब नहीं समझ पाऊंगा मैं आपने क्या लिखा है। पी एस टेट लिखा है ये तो समझ गया मैं, आगे क्या लिखा है आपको हिंदी में लिखना पड़ेगा। आप आप हिंदी में लिखिए या इंग्लिश में लिखिए, इतनी पंजाबी नहीं आती है मेरे को। जहाँ भी पढ़े हैं हीरो रहे हैं क्लास के, वाह। <laughs> आजा भाई इधर भी आजा, यहाँ भी हीरो है क्लास का, इधर आजा तू। <laughs> कुमार गौरव जो सिलेक्शन नहीं हुआ ना, मैंने बिहार आके तेरे को उठा उठा के पटकना है मैंने। 48 का आंसर बताओ फटाफट से क्या है। शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। 48 का आंसर बता दो।
अरे यार आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है, सुना नहीं है क्या? तो जब जरूरत होती है, आग के, आग का आविष्कार कैसे हुआ था, फायर का आविष्कार कैसे हुआ था? भूख लगी होगी, खाना खाना, पत्थर मारे जाओ हो, इससे तो स्वादिष्ट खाना बन सकता है। अगला सवाल, हाँ अब लिखा है पी एस टेट के लिए भी है ये क्लास। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल मनप्रीत कौर, यही है साइकोलॉजी। साइकोलॉजी सब जगह सेम है। आपका नाम मनप्रीत है तो आप भारत में रहो, पाकिस्तान में रहो, बांग्लादेश में रहो, सर अच्छी जगह रख दो, अमेरिका में रहो, नॉर्वे में रहो, स्विट्ज़रलैंड में रहो, आपको मनप्रीत ही बोलेंगे। तो जहाँ भी साइकोलॉजी आ रही है वहाँ पर यही सब चीज़ें आती है। हाँ थोड़ा लेवल ऊपर नीचे हो सकता है उन चीज़ों का, ये मैं मानता हूँ। Which of the following provides a key structure to personality and behaviour of individual? निम्न इनमें से कौन सा व्यक्ति के व्यवहार एवं व्यक्तित्व को मुख्य संरचना प्रदान करता है? अधिगम, स्मृति, अभिवृत्ति या अनुभव। 49, 49, वेरी गुड लर्निंग। थोड़ा स्पीड से चलो यार। इनमें से कौन सा तत्व पैवलोव के प्राचीन अनुबंधन अधिगम में असहज उद्दीपक है? थकने लगे हो भाई, थकने लगे हो आप लोग, थकने लगे आप लोग। कुमार गौरव पढ़ाई पे ध्यान दे ले मेरे भाई, पढ़ाई पे ध्यान दे ले, कुछ नहीं रखा इन बातों में। क्या है 50 का आंसर? शाबाश, वेरी गुड वेरी गुड। क्या है? बेल। अरे घंटी बजाता था पैवलोव, तभी तो सलाइवेशन होती थी। किसकी? डॉग की। 51। टुलविंग के अनुसार स्मृति की तीन अवस्थाएं, कौन सी अवस्थाएं बताओ जी? टुलविंग के बारे में बात है क्या? मेमोरी से क्वेश्चन नहीं है, मेमोरी से सारे क्वेश्चन अच्छे हैं। थैंक यू यादव जी, बहुत बहुत आभार, आपने ये बोला। मुझे बड़ा टाइम लगता है क्वेश्चन को सेलेक्ट करने में और उसको लिखने में और उसको बनाने में। आपने ये बात बोल दी है, बस ये क्लास का मतलब लेना मेरा सफल हो गया है। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। चलो एक शेर, चलो एक अच्छी बात का समय हो गया है। अगर वो मुझसे पूछ ले कि किस बात का गम है, गौर फरमाइए कि जरा, अगर वो मुझसे पूछ ले कि किस बात का गम है तो फिर किस बात का गम है? हैं जी, वाह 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 वाह। <laughs> आ जाओ आ जाओ आ जाओ, थोड़ी देर में डोज, थोड़ी थोड़ी देर में आपको पंप चाहिए होता है ना। 51 का आंसर, शाबाश, वेरी गुड, सी ऑप्शन सही है, सी। एक और सुनाऊंगा, चलो एक और सुनाऊंगा आपको, फटाफट से जल्दी जल्दी आंसर करो, जल्दी जल्दी आंसर करके दिखाओ। अकॉर्डिंग टू एटकिंसन, सर आप तो हमारे को धोखे से बढ़ा दे रहे हो। <laughs> बताओ, at, according to Atkinson's theory, the tendency to approach an achievement task is a function of what? The motive for success, the subjective probability of success on task, incentive value, या all of the above. 52.
ओके कुमार गौरव भाई थैंक यू, शुक्रिया आप मेरी बात मानने के लिए, ठीक है। ओहो मज़ा आ गया, वाह जी वाह, वेरी गुड। ओहो हो, ठीक ठीक ठीक। एक और सुनाऊंगा, एक और सुनाऊंगा। अच्छा पहले फटाफट से एग्जाम्पल दो, पहले फटाफट से इसका आंसर दो। 52 का आंसर क्या आया है? ऑल ऑफ द अबव, शाबाश, वेरी गुड। अगला सवाल 53, आपको पता है आप 100 से ज़्यादा क्वेश्चन कर चुके हो। निम्नलिखित में से कौन सा सही प्रकार से व्यवस्थित है? एनकोडिंग, रिट्रीवल, स्टोरेज। मतलब पहले क्या होता है, पहले आप एनकोड करते हो फिर उसको स्टोर करते हो। जैसे आप पढ़ रहे हो तो आप एनकोडिंग कर रहे हो, स्कीमा बना रहे हो, फिर आप स्टोर कर रहे हो, जब एग्जाम आएगा तो आप फिर बाहर निकालोगे। तो क्या है 53 का आंसर? बहुत बढ़िया, शानदार, लाजवाब, अरे बढ़िया, मजा आ गया। Transfer refers to the transfer of knowledge, training habits. एक परिस्थिति में प्राप्त ज्ञान, प्रशिक्षण और आदत को अन्य परिस्थितियों में स्थानांतरण करना स्थानांतरण को संदर्भित करता है। किसने कहा था, है ना? बोलो बोलो, किसने बोला था? <laughs> बताओ बताओ, शाबाश शाबाश शाबाश, जल्दी जल्दी जल्दी। 54 किसने कहा था? D option, Sorensen, very good. अगला सवाल 55, सोरेनसन ने कहा था। The filter theory was proposed by BPST वाले। अरे कहाँ गए मेरे बी एस टेट के शेर, चले गए क्या? ऐसा हो गए? कितना समय हो गया? 10:30 बजे अभी तो, अभी तो घूमने का टाइम है। आ जाओ फटाफट से। 55 का आंसर क्या है? ब्रॉडबैंड का कनेक्शन होता है ना आपके घर में, ए ऑप्शन सही है इसका, ठीक है। ट्रेसमैन ने क्या दिया था? एटीन्यूएशन थ्योरी दी थी। चलो अगला सवाल, हाँ जी, चलो मैं आपको दूसरी वाली चीज़ें करता हूँ। चलो 2 मिनट का रेस्ट ले लो, थक गए थक गए थक गए थक गए, चलो थोड़ा आंखें बंद कर लो, 30 सेकंड के लिए आंखें बंद कर लो, लंबी सांस लो। ओके सब ठीक है, सब ठीक है, कूल कूल कूल। <laughs> चलो मैं इतना आपके लिए दूसरी वाली स्लाइड लगाता हूँ, इतना आप लोग रिलैक्स कर लो, एक, एक मिनट के लिए रिलैक्स कर लो आप, ठीक है। हम्म, सुन बरसाने वाली गुलाम तेरो बनबारी, सुन बरसाने मारी। आप में से वृंदावन कौन कौन गया ये बताओ, आप में से वृंदावन कौन कौन गया, किसने प्रेम मंदिर देखा ये बताओ। हम्म, रेज योर हैंड, आप में से वृंदावन कौन कौन गया है? You are feeling tired my friend? No no no, that's cool, good good. Have a glass of milk my friend. Question अच्छे हैं, सभी क्वेश्चन करें प्लीज़। ओके ठीक है हर्षित भाई, बहुत अच्छी बात बोल रहे हैं आप। चलो आ जाओ फिर से स्टार्ट करते हैं, एक, एक बार एक जोटा और मारते हैं। सर जी सुनो ना। हाँ शिवानी बोलो ना। शिवानी जब मैं नाम लेता मुझे वो वाला गाना आता है, ए शिवानी। <laughs> जब हम लोग स्कूल में तो ये वाला गाना आता था।
हाँ हम भी देखे हैं, मैं मैं मैं, ओके गई है, ठीक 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 ठीक, वेरी गुड वेरी गुड। वृंदावन नहीं गई तो फिर क्या देखा, गई है, ओके। आप कहाँ, आप भी कान्हा जी के भक्त हैं? जी बिल्कुल, हमारे इष्ट हैं, सही बात है। हम तो उपासे भैया टेढ़ी टांग वाले के, वृंदावन तो दिल है सर हमारा, बहुत बार गए हैं। ठीक ठीक, वेरी गुड, बहुत अच्छा शर्मा जी, मज़ा आ गया। चलो आ जाओ। प्या what is the age of pre operation से थोड़ा स्पीड से करेंगे, दस क्वेश्चन बहुत तेजी से करेंगे भाई, दस क्वेश्चन स्पीड से, गोली की स्पीड से, जू जल्दी बताओ। प्री ऑपरेशनल की स्टेज क्या होती है, क्या होती है? थोड़ा जल्दी से कर लो, चलो चलो, ठीक ठीक ठीक, चलो कभी आप लोग सिलेक्शन हो जाओ फिर आ, हम सभी लोग घूमने चलेंगे, चलो ठीक है, चलो ये मेरा वादा रहा। आप लोग सभी एक गवर्नमेंट जॉब ले लो, फिर एक टूर पे लेके चलेंगे आपको, फिर आपको दर्शन कराएंगे कान्हा जी के। Okay cool, good good good, happy. चलो गुड इवनिंग कौन कर रहा है? आप लेट हो गए क्या आप क्लास में आने में? हाँ लेट हो गए क्या? कहाँ थे अभी तक बताओ। ठीक है, सी ऑप्शन सही है आपका, दो से सात वर्ष। चलो ये सवाल हमने करे हुए, एक बार रिवीजन कर लेंगे फटाफट से। चलिए लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात कौन करता है? नोम्स चॉम्स्की। हर क्वेश्चन के लिए मैं आपको पांच सेकंड दूंगा। अब पांच सेकंड, क्वेश्चन आते ही पांच सेकंड, जैसे केबीसी में देता है ना, आपका समय शुरू होता है अब। डन डन डन, वृंदावन चलेंगे, ठीक है। माँ के बिहारी जी के दर्शन करेंगे और उनसे मिल के आएंगे। क्या नाम है गुरु जी आते हैं वो, प्रेमानंद जी महाराज जी, प्रणाम है मेरा उनको। Cognitive learning, trial and error, sign learning, what is that? Very good. Question number three, three, question number three B, very good, बहुत बढ़िया। आवाज जल्दी जल्दी फटाफट से। गैंग एज कौन किसको बोलते हैं? गैंग एज किसको बोलते हैं? लेटर चाइल्डहुड, सी। अरे अगला सवाल, Which of the following is the third stage of cognitive development according to Piaget? Formal, pre-operational, concrete, simple. Third stage की बात की, कंक्रीट होती है, मूर्त अवस्था, ठोस। अगला सवाल हिंदी में, हिंदी में इनमें से सीखने में योगदान देने वाली मनोवैज्ञानिक कारकों कौन सा शामिल नहीं है? सीखने की इच्छा, प्रेरणा, ब्याज। ब्याज क्या होता है? <laughs> इंटरेस्ट, रुचि होता है ये। एक स्टूडेंट बोला भी सर आपने ब्याज लिख दिया है, सर आप लालाओं वाली बात मत करो। <laughs> बताइए क्या होता है? Question number six, question number six, fast fast fast, come on speed up. थक गए आप लोग, थक गए थक गए थक गए। थोड़े क्वेश्चन और कर लो, थोड़े क्वेश्चन और कर लो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सर हमसे पहले तो आप आंसर लगा रहे हैं, अब मेरी स्पीड <laughs> चलो ठीक है।
ओके कूल कूल, चलो शाबाश, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, which of the following is a social value? Altruism, primary goal, instinct, aggression. परोपकारिता, आप दूसरों का परोपकार करते हो। अरे मैं जल्दी इसलिए आप मन में सोचते हो मैं यहाँ पे मेरा हाथ चल जाता है, आपने मन में सोचा यहाँ पर हाथ चल गया, क्या बोल रहे हो sir? <laughs> Backward exploration means and end, what is that? Heuristic, algorithm, mental set, what? Question number 8। चलो ठीक है, ह्यूरिस्टिक होता है एक्सप्लोर का मतलब। Question number 9, curves and learning give graphic representation of the amount, rate, limit of the improvement. वक्र की बात हो रही है तो किसने बात की है? हरमन एबिंगोस, एबिंगोस मेमोरी के चैप्टर में। क्वेश्चन नंबर 10, निम्नलिखित में से थॉर्नडाइक के सीखने के प्राथमिक नियमों में से कौन सा शामिल नहीं है? ये हम कर ही चुके थे, ए ऑप्शन है, ये हमने करा था, घूम के फिर से आ गया ये। चलो कुछ और क्वेश्चन करा दो इसमें से, कुछ और नए क्वेश्चन करते हैं आपको। चलो थोड़े से क्वेश्चन और कर लो आप, थोड़े से नए क्वेश्चन और कर लो, फिर आपको अच्छा लगेगा। हम्म, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, सीरीज से चलते, चलो कोई नहीं छोड़ो। 12 क्वेश्चन करो। थक गए भैया आप लोग, थक गए, थक गए आप लोग <laughs> है ना, कोई बात नहीं, आज पहली बार इतना लंबा बैठे हो, इतनी सेटिंग नहीं है। अब आप सोचो कि आप जब आप एग्ज़ाम दोगे तो आप 2 घंटे 3 घंटे का एग्ज़ाम कैसे दोगे? सोचो 3 घंटे का अगर आपका एग्ज़ाम है तो एटलीस्ट आपकी उस एग्ज़ाम से पहले, अभी नहीं, देखो पढ़ने का आपको एक तरीका बताता हूँ, देखो सुनो सुनो, पढ़ने का आपको एक तरीका बताता हूँ। जब आप पढ़ते हो ना तो अभी तो आप पढ़ते रहो पढ़ते रहो, जैसे ही आपका एग्ज़ाम डेट आ जाए, एग्ज़ाम की कुछ भी आ जाए, तो एग्ज़ाम से 10-15 दिन पहले, उसके बाद फुल थ्रोटल फुल थ्रेशोल्ड से पढ़ा करो आप, देर रात तक आपको पढ़ना है। ऐसा है अगर अभी आप पढ़ोगे ना, जैसे मान लो एग्जाम अभी नहीं, डेट नहीं पता है आपको, जब से आपको डेट पता चल जाए तो धीरे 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 आपको जिस दिन एग्जाम है उन दिनों में आपको पीक पॉइंट पे रहना है आपको, समझ रहे हो मेरी बात? अगर मान लीजिए एग्जाम आपका अभी जैसे एनटीटी वालों का एग्जाम है, उनका मई में एग्जाम होगा, मई के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक तक तो पक्का पक्का हो ही जाना है। तो और आप अभी से बहुत ज़्यादा पढ़ते हो, मतलब रातों को जग रहे हो, तो कुछ टाइम बाद है ना आपका, आपको, आपको थकने लगोगे आप। फिर जब एग्ज़ाम का टाइम आएगा तब आप इस पॉइंट पे होंगे। मैं ये नहीं चाहता हूँ जब आपका एग्ज़ाम हो तो आप बिल्कुल यहाँ पे रहें, समझ रहे हो? तो धीरे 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 चीज़ों को इंक्रीज करना होता है। हाँ, इसका आंसर क्या है? चिंपैंजी, सुल्तान नाम था उसका। अगला, लर्निंग प्लेटू क्या होता है? प्लेटू पठार मतलब क्या होता है? जब आप पढ़ते रहते हो पढ़ते रहते हो, जैसे कुछ लोगों का पठार है, अभी यहाँ से लोग 20-30 लोग चलो चले गए तो उनका क्या हो गया है, उनका पठार आ गया, प्लेटू आ गया, मतलब उनके ऊपर से जाना बात शुरू हो गई, उनको समझ में नहीं आ रहा है। हम्म, बताइए। शाबाश शाबाश, चलो चलो चलो, अगला सवाल, अगला सवाल। 13 14, the writer of the book behaviour of the organism, Skinner, Hull, Pavlov. ये तो चलो स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है। अब आपको मैं कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन कराता हूँ, <laughs> थोड़े से कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चन कर लो बस, ठीक है, ज़्यादा नहीं करेंगे, थोड़ी थोड़ी देर और बस, पाँच मिनट और, पाँच मिनट और बस। What is the most important for the training of the right behavior student? Praise, punishment, reward या presentation of right behavior. Question number 15, question number 15. Boys and girls, come on fast. आ गए आ गए आ गए आ गए। बोले सर कहाँ गए थे? सर पानी पीने गए थे, फ्रेश हो गए। <laughs> ठीक है। 15 15, वेरी गुड, शाबाश। उचित आचरण का प्रतिमान, शाबाश। अगला सवाल, Who had the propose the goal gradient concept in the problem solving? किसने दिया था, किसने दिया था ये गोल ग्रेडियंट वाली बात? और मैंने ये होमवर्क में भी दिया था, आप लोग होमवर्क नहीं किया ना, आप लोगों ने, आप लोगों ने होमवर्क भी नहीं किया ना, बिल्कुल होमवर्क नहीं करते हैं आप लोग। <laughs> शाबाश शाबाश, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, करो करो करो। हल ने दिया था, वेरी गुड। अगला सवाल, Who is not associated with the ideas of micro teaching? Bush, David Hume, Allen Atkinson. 17 का आंसर बताओ। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, क्लार्क हल। अगले सवाल, अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 17। चलो तीन सवाल और कर लो, उसके बाद आपकी छुट्टी है, उसके बाद आपकी छुट्टी है। फिर दो मिनट आपसे बात करेंगे, पाँच मिनट बात करेंगे। सर मैंने कल का होमवर्क कमेंट बॉक्स में किया है, वेरी गुड मनीषा, मैं चेक करूंगा, मैं चेक करूंगा डियर। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है? क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर? अरे बता रखा है, गलत मत करो, बताया हुआ क्वेश्चन है, आप लोग क्या कर रहे हो? ये क्वेश्चन मैंने आपको कराया था भाई, मैं नहीं बता रहा इसका आंसर, मैं बताऊंगा ही नहीं। Which of the following is not the level of teaching learning? Understanding level, reflective, memory या डिस्टेंस लेवल? जो क्वेश्चन मैंने दो दो तीन तीन बार करा दिया उसको भी नहीं आप कर रहे हो। हाँ ठीक है, मतलब 60% लोगों का ठीक है, 40% लोगों का अभी भी गलत था। इसका मतलब पढ़ाई नहीं हो रही है भैया, फुल मस्ती के मूड में हो, अभी एग्जाम आके चला जाएगा फिर। भाई साहब बहुत सारी वैकेंसी आ रही है, इतनी भर भर के वैकेंसी आ रही है, कौन कहता है कि वैकेंसी नहीं आ रही है। हम्म, दूरी, very good, distance, D option, शाबाश। Question number 19, which of the following is not a democratic strategy? Democratic का मतलब क्या होता है कि सबको आपको सम्मिलित करना है, क्लास में सबका आपको पार्टिसिपेशन लेना है। जैसे मैं बोलूं शिवानी आप बोलो, सुमन आप बोलो, गौरव भाई आप बोलो, सोनम आप बोलो, दीपशिखा आप, तो सबका पार्टिसिपेशन होना चाहिए क्लास में। व्हाट इज दैट, क्या बोलते हैं उसको? नोट पूछा, क्वेश्चन में नोट पूछा, तो लेक्चर में तो सिर्फ टीचर ही बोलता रहता है, और मेरी क्लास की जो आप बोलते हो सर आपके साथ पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे ऑफलाइन में बैठे हुए हैं हम, है ना। ओके, Which one of the following is not related to Flanders interaction analysis? क्या है जी? गार्डियन टॉक। चलिए जी, ये यहाँ पर आप लोग आई थिंक मेरे हिसाब से आप लोग हंड्रेड प्लस क्वेश्चन आप कर चुके हैं, एक सौ बीस के आसपास आप लोगों ने क्वेश्चन किए हैं। तो अपने लिए आप लोग ताली बजाइए, मैं बजाता हूँ आपके लिए ताली। Very good, you have performed so well. आप लोग मुझे इतनी देर आप लोगों ने झेला मेरे को, हम्म, सो नाइस ऑफ यू। सब लोग बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत मेहनत कर रहे हैं आप लोग। वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश शाबाश शाबाश। ठीक है, कल संडे का दिन है तो आराम से सोइएगा। जिस टाइम भी आप सोए, मतलब जिस टाइम भी सोकर उठे, भगवान का नाम लीजिएगा और एक्सरसाइज ज़रूर कीजिएगा आप। ओके सर, वैकेंसी आ रही है, बस पीआरटी की नहीं आ रही है, बस यही तो दिक्कत है। डीएसएसबी और पता नहीं ये क्या कर रहा है, यूपी बोर्ड दे ही नहीं रहा है। वेरी नाइस सेशन, बहुत दिन हो गए तुमसे मिले हुए। ओके, जल्दी मिलेंगे दोस्त। स्पीड ज़्यादा थी पर मज़ा बहुत आया। स्पीड इसलिए ज़्यादा थी क्योंकि मैं आपको उस माहौल में लाना चाहता हूँ, जो उस, उस प्रेशर में लाना चाहता हूँ जब आपको क्वेश्चन पढ़ा आपने लिखा समझ में नहीं आया, क्वेश्चन पढ़ा समझ में नहीं आ रहा कितना करना है। तो अब आप प्रैक्टिस करिए इस बात की कि एक क्वेश्चन आपसे पच्चीस सेकंड के अंदर तो हर हालत में हो जाना चाहिए। ठीक है, एक मैं बता दूंगा कि कल आपकी क्लास है कि नहीं है, मैं बता दूंगा आपको। एनटीटी वालों के लिए बहुत सारा मटेरियल दे रखा भाई साहब, उसको पढ़ते रहो, ठीक है, पढ़ते रहो उसको। चलो, बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे मिलके। वालेकुम सलाम, बहुत मज़ा आया आपके साथ। ठीक है, मेरे को भी बहुत अच्छा लगा। वेल डन, वेल डन। ठीक है सरकार, तो फिर मुलाकात होगी आपसे। अब तो डेली मिलना जुलना होता ही रहता है हमारा। ठीक है, अब थोड़ी मुलाकात थोड़ा जल्दी जल्दी हुआ करेगी और देर तक मिला करेंगे हम। ओके, आप बिहार आइए, आपका वेलकम है। कुमार भाई ज़रूर आऊँगा फटाफट, मैं बी एच यू में आऊँगा। मैंने बोला ना, मैं बी एच यू यूनिवर्सिटी में आता हूँ कभी कभी साल में एक दो बार, तो इस बार आऊँगा तो ज़रूर मुलाकात होगी आपसे। चलिए, आप आराम से रेस्ट कीजिए, रिवीजन कर लीजिएगा, और आपको फिर मैं एनटीटी वालों की क्लास लूँगा, उनको मैं इंटेलिजेंस पढ़ाऊँगा, और बी एस टेट वालों को मैं यूनिट फिफ्टीन कराऊंगा। जो आप बोल रहे हो कि यूनिट फिफ्टीन कहीं पर नहीं कराई जा रही, मुझे पक्का पता है कोई नहीं कराएगा, मैं कराऊंगा आपको, आई टीच। चलिए, बाय बाय, टेक केयर। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, आप मेरी क्लास में आए। Thank you, thank you, bye bye. मैं काउंसलर हूँ हॉस्पिटल में, पर मैं पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आता है। वेरी गुड रीमा, मुझे अच्छा लगा कि मतलब आप इस फील्ड से भी नहीं फिर भी पढ़ रहे हैं। चलिए, thank you, thank you, bye bye, God bless you.